अद्भुत खण, मंगला चरण के साथ प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी का स्वागत, अभिवादन, अभिनंदन, बाबा के धाम का, श्री काशी विश्वनात धाम का, आज लोकारपण और इस समय उत्तरप्रदेश के मुख्यमंतरी योगी आदित्यनाथ, प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के जो सहचर के रूप में इस पूरी यात्रा में हैं, वो पहुच रहे हैं, और काशी इसलिए भी बेहत विशिष्ट है, अगर अटल जी के शब्दों में कहें, तो अटल की प्यास बुझाई है, मैंने पीकर वह आग प्रखर, हो जाती दुनिया भस्म साथ, जिसको पल भर में ही छूकर, फिर भैसे व्याकुल दुनिया ने प्रारंभ किया मेरा पूजन, मैं नर, नारायण, नील कंठ बन गया, तो इसमें क्या संशय? पूरे विश्व के कल्यान के लिए, जो महामानों विश्पान कर सकता है, उनके सबसे प्रिय नगरी है, उनके आवास की नगरी है, और उनके धाम की नगरी है, विश्व कल्यान के लिए विश्पान करने का की संस्कृती जो है, वो सनातन संस्कृती में ही है, और वही भगवान शंकर जिनके क्रोधानल से संपूर्ण जगती खार खार हो सकती है जिनके डमरू की प्रलय ध्वनी से भीशन संघार हो सकता है आज साक्षी बन रहा है भगवान शंकर का ये धाम स्रिजन का भगवान शंकर का ये धाम आज साक्षी है निर्मान का नव निर्मान का न और यहां से निकली हुई कांती लोगों की भ्रांती समाप्त करती है, यहां से निकला हुआ स्वर पूरे दुनिया में गुंजाएमान होता है, और यहां से आज विकास का स्वर दिख रहा है, यहां पर आज गंगा दिख रही है, यहां पर अलकनंदा दिख रही है, यहां पर परिकल्पदा का स्रीजन का मूर्थ स्वरूप बन रहा है। परिकल्प बन रहा है। परिकल्प बन रहा है। परिकल्प बन रहा है। परिकल्प बन रहा है। आसपास की अटारियों से अटालिकाओं से छोटे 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 रिशिकुमार इस वक्त प्रधान मंत्री के एक जलक पाने के लिए उत्सुक भारत माता की तस्वीर अहिल्याबाई होलकर की मूर्ती बगल मेही आदिशंकर की मूर्ती ये सब प्रतीक भले ही हों। लेकिन ये प्रतीक आपको एक निश्चित लक्ष की और ले जाते हैं। वो लक्ष इस वक्त आपसकी स्क्रीन पर वो स्वयंभू लिंग जिसके शिखर दर्शन करने मातर से आपको लिंग के दर्शन का फल प्राप्त होता है। अगर आप सोयम धाम में नहीं पहुँच पाए तो कहते हैं अगर आप किवल मंदिर का शिखर दर्शन ही कर लें तो आपको संपूर्ण फल बाबा विश्वनात के दर्शन का मिलेगा। ऐसा में काशी खंड सकंद पुराण के में वरनित उन शलोकों के आधार पर निश्चित रूप से कह सकता हूँ कि आप जितने लोग भी इस वक्त इस भव्य दृश्य का अवलोकन कर रहे हैं दर्शन कर रहे हैं आप सभी को भगवान स्री विश्वेश्षर के दर्शन का फ इतने भी जंगम प्राणी हैं यहां पर आकर के कुछ भी त्याग करते हैं वो सब कुछ मोक्षदाइनी हो जाता है और इसी लिए इस नए कलेवर में यह जो नवनिर्माड हुआ है उसके साक्षी बनते हुए सभी लोग एक सवर में यह कहते हैं इस वक्त कहते हुए अंदर जा रहे हैं निशित तोर से यह तस्वीर है अपने आप में बेहद रहती हासिक और वही एक आस्था की डुपकी क्योंकि यह मानता है किस प्रकार से मागंगा नदी में डुपकी लगाने के बाद बावा विशनात के चरणों में गंगा जल को अर्पित किया जाता है और यही उस पूरी आस्था का एक पड़ाओ का एक बड़ा केंदर होता है खुद प्रधान मंत्री नेंदर मोदी आस्था की डुपकी लगाने के लिए मागंगा में मौजूद हैं मागंगा को आत्मसात करना उनके चरणों में जाना श्री चरणों का आशीरवात लेना और यह एक पूरी विधी विधान का अपने आप में एक बड़ा संगम के तोर पर देखा जाता है इससे पहले भी हमने देखा था जब प्रियाग राज में महाकुम का एजन हुआ था प्रधान मंत्री ने वहाँ पर भी आस्था की डुपकी का आनन दिया था वहाँ पे उस का विश्वनात के दरवार में वहाँ पे पहुशने से पहले मा गंगा में जाकर डुपकी लगाना पूरी आस्था के साथ में पूरे भक्ती के साथ में रीती रिवाज के साथ में और यहां पर भगवान शूर को नमन करना और उनको नमन करते हुए जल अर्पित करना और साथ साथ वहां पर आप तस्वीरों में साफ तोर पर देख सकते हैं प्रधान मंत्री की आस्ता साफ तोर से जलकती है वो एक विश्वास ताफ तोर से जलकता है जो यहां का विदिविधान है उसको नमन करने का जो भाव है वो साफ तोर पर जलकता है और गंगा आज इस प्रकार स निर्मल हो चकी है कि आप वहाँ पर डुबकी लगा सकते हैं ये एक संदेश भी साथ तोर पे दिखाई पड़ता है और प्रधान मंत्री हाथों में कलश लिये हुए हैं मागंगा को पुश्व अर्पित करते हुए उन्होंने डुबकी लगाई इसके साथ मंत्रो चार के माध माध्यम से अपने इस पूजा माध्यम को भाव को दर्शा आते हुए और निश्व तोर से भगवान सूर को तरपन करते हुए पुश्व अर्पित करते हुए और वहाँ पर उनके हाथ में जो कलश है निश्व तोर से इसमें वो जल भरेंगे और बाबा को जल होता है तो सूर की जो शक्ती है सूर का जो तेज है वो आप में समाहित होता है निश्व तोर से यह सिर्फ धार्मिक मानता नहीं वलकि वैग्यानिक आधार भी अपने आप में है जगत गुरु की संकल्पना पर को साकार किया जा सके और अगर इन द्रिश्यों को देखें तो अटल जी ने कहा है आज सिंधु में ज्वार उठा है लेकिन यहां कहना पड़ेगा कि आज गंग में ज्वार उठा है नगपति फिर ललकार उठा है कुरु क्षेत्र के कणकण से फिर पांच जन्य हुंकार उठा है शत शत आघातों को सहकर जीवित हिंदुस्तान हमारा जग के मस्तक पर रोली सा शोभित हिंदुस्तान हमारा दीप बुझे पश्चिमी गगन के जब व्याप्त हुआ बरबर अधियारा किन्तु चीर कर तमकी छाती चमका हिंदुस्तान हमारा मागंगा की गोद में अवगाहन करते हुए, मागंगा की गोद में स्तान करते हुए, मागंगा की गोद में इस समय जलारपन करते हुए, समूचे देश की ओर से अनेक हुतात्माओं को शहीदों को तरपन करते हुए, समूचे गंगा में भगवान विश्वनात के धाम का परि खुटात्माओं को अनेक महामानवों को इन्होंने सनातन संस्कृती भारत की एकता और अखंडता भारत की सुरक्षा भारत की सर्रग्षा भारतियता के सर्रग्षण आध्यात्मिक्ता के पुष्पन और पंलवन के लिए अपना सर्वस होम कर दिया तो गंगा आस्तान के बाद इस समय पूजन गंगा में अवगाहन गंगा की गोद में अवगाहन गंगा की गोद में जलाभिशेक करना और यहां से जल लेकर शंकर जी को चढ़ाना वो संभव हो सका है और यह अदभुत द्रिश्य प्रधान मंतरी नरेंद्रमोधी इस समय जलारपन कर रहे हैं कोटी कोटी भारतियों की ओर से अनेक हुतात्माओं को जिनोंने संपूर्ण राष्ट्र के निर्माण में अपने जीवन का छण छण और शरीर का कण कण सर्वस्व समर्पित कर दिया It is indeed a historic moment and we are fortunate to witness this day. In the visuals we can see our Honorable Prime Minister taking holy dip in holy river Ganges and offering his prayer to Maa Ganga and following the spiritual rituals before reaching the shrine of Bava Vishwanath. और ये अपने आप में तस्वीर है अपने आप में एतिहासिक प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी आस्था की डूपकी लगाते हुए और यहां से वो Maa Ganga की गोद में है निशित तोर से वो Maa Ganga जिनके वारे में नोंने कहा था साल 2014 में Maa Ganga ने मुझे बना बुलाया है निशित तोर से उस गंगा के आहवान पर जिसको निर्मल करने के लिए वो खुद को निर्मल होने के लिए लंबे समय से इंतिजार कर रही थी आज वो Maa Ganga निर्मल है अविरल है साफ तोर पे दिखाई पड़ता है और तभी वहां कोई भी जाके शद्धा की आस्था के अधार पर मंतरों चार करते हुए पूजा पाठ करते हुए अर्चन करते हुए जल अतरपन करना अपने आप में यह तमाम प्रकार के जो काम है यह शक्ति को संचारित करते हैं क्योंकि प्रधान मंत्री ने जब भगवान सूर को जल चड़ाया Maa Ganga को का आवान किया तो यह तमाम जो शक्तियां इस प्रकार की अलोकिक शक्तियां जो पूरे ब्रहमांड में मौझूद होती हैं हमारे चारों तरफ मौझूद होती है वो कही ना कही हमारे अंदर आत्मसाथ होती है इस प्रकार के तमाम कारियों से और निश्चित तोर से इस प्रकार के कारियों से शिव का अहवान करना भगवान सूर्य देव का अहवान करना मागंगा की आरती करना और हाथ में इस वक्त प्रधानमंत्री के माला और उसको वो कहीं न कहीं अरपड करते हुए मागंगा श्वेत मकर जिसे हम मगर मक्ष के रूप में जानते हैं उस पर विराजती हैं वो शुब्रवन्ण वाली हैं तीन नेत्रों वाली हैं क्योंकि भगवान शिव का सानिध्य जिसे प्राप्त हो जाता है वो सभी त्रिनेत्र हो जाते हैं ब्रह्म का नेत्र चक्षु खुल जाता है, स्वयम मा गंगा के भी तीन नेत्र हैं, उनके दो हाथों में भरे हुए कलश हैं, और दो हाथों में वो सुन्दर कमल धारण किये हुए हैं, भक्तों के लिए परम इस्ट हैं, वो स्वयम ब्रह्मा का रूप हैं, विश्णु का यानि तीनों का रूप, तीनों के कारे करने वाली, मस्तक पर सुशोबित, चंद्र जटित मुकुट वाली, और सुन्दर, श्वेत वस्त्रों से विभूशित मा गंगा को में प्रणाम करता हूं, ये मा गंगा का आध्धात्मिक सरूप, जिसमें आप नान करते हुए मा की उस शविका दर्शन करते हैं, उसके बाद देवनदीश श्री गंगा जो ब्रम्भांडम खंड यंतीम, हरशिरस जटावल्लि मुल्ला सयंतीम, स्वरलोकादा पतंतीम, कनकग, गुह गंड शैलास खलंतीम, खोणी पिष्ठे लुठंतीम, दुरित चै, चमूर निर्भरै भ पता को उल्लसित करने वाली, स्वर्ग लोक से गिरने वाली, सुमेर्य की गुफा और परवत माला से अवतरित होने वाली, पित्थी पर विहार करने वाली, पाप समूहों की सेना को कड़ी फटकार देने वाली, समुद्र को भरने वाली, और देवपूरी की पवित्र नदी गंगा में जब और फिर वहां से भगवान श्री विश्वेश्वर के जलाविशेग के लिए जल लेते हुए और मुख से शब्द ब्रह्म का नाद करते हुए नमः शिवाय का नाद करते हुए मा गंगा को याद करते हुए काशी को याद करते हुए सिधान मंत्री नरेंद्र अजय आपने एकदम सही कहा ये अकल्पनी एक शण है याद्भुत शण है अलोकिक है इतिहास में अमर है काल के कपाल पर अमिट हस्ताक्षर है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहां पर मागंगा की गोद में मागंगा का अवगाहन किया स्नान किया और अब जल लेक वो जलाइपर करने के लिए चल चुके हैं बाबा धाम के लिए ये संकल्प के सिद्ध का समय है ये कर्मयोगी का आदियोगी को कार्यांजली देने का खण है और सबसे बड़ी बादिये विश्तपम अध्या है स्वरणिमा अध्या है सनातन संस्कृती के इस पूरे काल वे क्योंकि बाबा के दिव्य धाम का भव्य धाम का नव्य धाम का लोकारपन हो रहा है सम्मूचे देश के लिए समूची दुनिया के लिए ये जो स्वाण सिखर आप देख रहे हैं ये जो गैलरीया आप देख रहे हैं ये गलियारे बाबा विशुनात के धाम के चारों तरब मुख्य मंदिर परिसर में हैं यह मुख्य मंदिर परिसर में नवई निर्माड है जहां पर संगमर्बर के पत्थरों पर इस्तुती गान है श्यू की डंगा ओतरण के दृश्य हैं अनेक ऐसे प्रतानक हैं जोकि भगवान श्यू से तंदर्भित हैं और यह जनका अमित हस्ताक्षर लिखा जा रहा है, अमित हस्ताक्षर हो रहा है। सेक्रेड रिवर गैंजिस नाव हेड्स तो और यह तस्वीरें एक बार फिर आप लगातार वारानसी से देख रहे हैं। साथ की गवाही देता है, इस बात को पुनर स्थापित करता है कि यह जो साधना है, यह निरंतर है और यह आज कल भी चल रही थी, आज भी है और आगे भी चलती रहे हैं। उसी साधना का एक महत पूर्ण पढ़ाओ के तहट एक हिस्सा बनने के लिए आज जो तमाम लोग जुटे हैं। पूरी धार्मिक आस्था के साधना के द्वारा की जा रही यह पूरी एक तरीके से क्रिया है जिसके तहट माना जाता है कि बावा के पास में आप अगर माता गंगा का जल चड़ चलाते हैं तो निश्रे तर्व से आपको तमाम पूर्ण के लाब प्राप्त होते हैं। उस लाब का ही असर होता है कि जब देश का प्रधान सेवक शशक्त होता है, मजबूत होता है, शक्त इसे संचारित होता है, उसका लाब पूरे राष्ट को मिलता है। को बनाने के लिए वो एक काम साफ तोर के दिखाई प rolling कि जल आज ऐसा है मागंगा का कि आप आस्ता के डुपकी लगा सकते हैं, आप जा सकते हैं, आप आच्वन कर सकते हैं, उनको आत्मसात कर सकते हैं मागंगा के उस सुरूप को वापस लाने का जो एक बढ़ा भागी प्रियास किया रहा था वो बहुत हद तक जमीन पर उतर गया और आज स्वक्ष निर्मल गंगा लोगों का अहवान करती है कि आओ और मुझे आत्मसाथ कर लो आओ और मुझे अपने साथ लेकर चलो निश्यत तोर से ये बताता है कि जो प्रियास किये गए हैं काशी धाम में वो वारान असी में वो अपने आप में निश्यत तोर से फलीभूत होते हुए दिखाई पड़ रहे हैं अगर देखे तो यहां साक्षात देवाधिदेव, महादेव का वास है ये सनातन संस्कृती का दिव प्रकाश स्टंभ है भगवान, शंकर कचरन पकारने के लिए तिरिपतगा गंगा साक्षात यहां विद्यमान है यहां धर्म और कर्म अभिन्न है यहां पर भवंग, भव संसकार इसकी भाशा है सरलता जीवन दर्शन है सहजता वेश भूशा है प्राचीनता से भी प्राचीन अनन्त विभूशित महास्थान है काशी द्वादश जोतिर लिंगों में सबसे विशिष्ट और प्रधान है यह सनातन संस्कृति की सर्वोच भाव भूमी आप देख रह और समष्ट के कल्यान का मंत्र देती है काशी अनन्त अव्यक्त अक्षर और अविनाशी है काशी जिए विद्धुत अदभुत विहंगं द्रिश्य काशी की महिमा को वरनित करने के लिए शब्द भी कम पढ़ सकते हैं यह देख रहे हैं और ये संकल्पना मूर्त रूप साकार हुई है, स्वप्द द्रस्टा, प्रधान मंत्री, नरेंद्र मोदी के संकल्प से सिध्धि का ये प्रमाड है, बाबा विश्वनात के धाम का आज लोकार पड़ हो रहा है देश के लिए और विश्व के लिए. आरदी जी ने एक जिक्र किया था अश्वनी जी तुलसिदास जी को इस दोहे का जिसमें, वो कहते हैं कि जो भगवान शिव हैं यहां पर तारक ब्रम्ह का उपदेश करते हैं, यहां जो कोई भी मृत्यों को प्राप्त होता है, उस नाम का उपदेश करते हैं, जो आपको तम जीवन मरण के चक्र से विनुर मुक्त कर देता है, इसलिए इस क्षेत्र को अभी मुक्त क्षेत्र कहा जाता है, भगवान शंकर ने स्वयम इस क्षेत्र को आनंदवन का नाम दिया, भगवान पिना की शंकर ने इसको आनंद इसलिए कहा, क्योंकि यह जो काशी क्षेत्र है वो अपने आप में मोक्ष स्वरूप ही है बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि ब्रिंदावंजे से धाम में रहने वाले लोग कहते हैं कि हमें तो मुक्ति नहीं चाहिए, हमें मोक्ष नहीं चाहिए, हमें तो भक्ति चाहिए बहुत ही स्पस्ट तौर पर ये वरनित है काशिखन में कि भगवान शिव केवल मोक्ष नहीं देते, सब कुछ देते हैं जो मोक्ष चाहता है उसे वो मोक्ष देते हैं, जो मोक्ष नहीं चाहता उसे वो इस्ट देते हैं अपने इस्ट की प्रात्ती, अपने लक्ष की प्रात्ती और मोक्ष की प्रात्ती जो कुछ भी अगर आप चाहें आप इस आनंदवन में प्राप्त कर सकते हैं इससे स्वयम भगवान पिनाकी ने इससे अपना नाम दिया इस पूरे वन में जितने भी शिवलिंग हैं यहां तक कि जितने भी कंकड हैं उसको शिव सवरूप कहा गया है जैसा हमने शुरुवात ने बताया कि ये पूरा का पूरा जो काशी खंड है ये पूरा का पूरा काशी खंड इस पित्वी के भूभाग से अलग है क्योंकि भगवान शिव और उनके शक्ति शिवा अब आप ये स्पष्ट तोर पर जो आर्दी जी ने भगवान तुलसी का ज शिव और शिवा की आराधना करते हैं क्योंकि प्रयाग राज की धर्ती पर याग्यवल्क और भारतवाद जी के बीच में जो रामायण को ले करके प्रश्ण पूछे गए जब उन्होंने राम कथा पूछी भारतवाज मुनिसे याग्यवल्क जीने तो उन्होंने उनको श शिव कथा से शुरुवात होती है क्योंकि जब तक आप शिव को नहीं समझेंगे मर्यादा पूर्शोत्तम राम को समझना आपके लिए संभव ही नहीं है और इसलिए श्रिमत भागोतम में जब परीक्षित भगवान शुकदेव से कृष्ण कथा पूचते हैं तो पहले भग प्यादा का चश्मा नहीं लगाएंगे आपको योगेश्वात कृष्ण समझ में आहीं नहीं सकते जब तक आप शिव को नहीं समझेंगे राम तक आपकी गति हो ही नहीं सकती और उसी तारक ब्रम उसी शब्द जिसका उपदेश भगवान शिव यहां पर मरने वालों के का करके और मा भवानी स्वयम पंखा करती है यहां पर जो मरन होता है उसका इतनी महिमा है और इसलिए हम यह कह रहे हैं कि अद्भुद्रिश है अद्विती द्रिश है निश्षित तोर से दे जैसा कि आप करें कि यहां पर मुक्ति के लिए मंत्र देते हैं भगवान शिव यहां मरनम मंगलम यत्र। विमूर्तिम यत्रवुषणम कौशेयम यत्रकाशायम साकाशी किम सेव्यते यहाँ पर मरना भी धन्य माना जाता है जीवन गुजारना यहाँ पर तो अदुत्तिय है ही और सबसे बड़ी बात यह है कि भगवान शिव की ये नगरी हर तरीके से धर्म कर्म और आध्यात्म का यहाँ पर सनातन संस्कृति का यह सर्वोच प्रकाश अस्तंभ तो है ही साथी साथ यह सपष्ट तरीके से पूरी दुनिया का सबसे प्राचीन सभ्यता से भी प्राचीन इतिहास से भी प्राचीन मानो संस्कृति से भी प्राचीन यह नगर है क्योंकि भगवान शिव ने सर्वप्री अगर के रूप में हिमाले के बाद अगर कहीं पर साक्षात मा परवती के साथ वास किया तो यहीं काशी में उन्होंने वास किया और काशी को यह गवरों प्राप्त है और काशी के गवरों में काशी की गर्मा में काशी की महिमा में आज एक और स्वरल जडित काशी के के बीच के सारे अवरोधों को हटा दिया गया है सनातन संस्कृती बेहत विशिस्ट है इसको अगर देखें तो हमने ही पूरी दुनिया को जब पश्चिम ने वनफल खाकर छाल पहनकर लाज बचाई तब भारत से सामगान का स्वार्गिक स्वर्था दिया सुनाई हमने सामग किया तब पश्चिम की पूरी सभ्था के वन फल खाकर छाल पहनकर अपनी लाज बचाती थी वन और कंदराओं में रहती थी सभ्था के लिए उसे लगर नहीं बसाए थे तब भारत की इनहीं तटो पर गंगा की नहीं तटो पर वेद की रिचाओं को लिखा गया सामगान क ध्वन यहां से पूरी दुनिया ने सुना और इसी को अगर कहा जाए तिस पस्ट है कि मैं अखिल विश्व का गुरु बहान देता विद्या का अमरदान मैंने दिखलाया मुक्तिमार्ग मैंने सिखलाया ब्रह्म ग्यान मेरे वेदों का ग्यान अमर मेरे वेदों की जोति प से उसकोने को कर सकता जगती सवरभम है यह सनातन संस्कृति है जिसने विश्व को सभ्यता का संस्कृति का संसकार का धर्म का आचार का व्यवहार का मर्यादा का मंत्र दिया और उन्हीं मंत्रों पर पूरी दुनिया आरूड है हमीन हमीने वोद्गोश किया वसुधयो कि मंदिर उनके धाम और प्रांगण का अवलोकन कर रही थी तो मेरे मन में विचार आ रहा था कि संभावता है पहली बार ये अवसर मुझे मिला है कि पूरी मंदिर परिसर की संपूरता में मुझे इस प्रकार से उसको देख सकूँ उसका दर्शन कर सकूँ और जो पिछले वर्षों में कुछ दशकों में आसपास जिस तरह का जो हम कंजेशन कहें जो भीर भाड और जो अतिक्रमड की स्थिती थी उससे कहीं न कहीं बाबा विश्वनात का जो मंदिर है वो हमारी नजरों से ओजहल होता जा रहा था तो निसंदे ये एक अध्वत कार है इस दिशा में और मुझे मंदिर को देखते हुए ये भी ख्याल आया कि मैं जिक्र करूँ कि मंदिर के भीतर एक कूप है जिसे ग्यान वापी कहते हैं और उसे विजडम ओफ वेल वो ग्यान का कूप है और एक बड़ा ही रोचक तथ्व मैंने मेरे जानकारी में आया कि जैसा कि हम जानते हैं कि बाबा की इस मंदिर को नश्ट करने के लिए समय समय पर आक्रमड हुए और एक बार ऐसा हुआ कि जो मुख्य हमारे पुरोहित थे उन्होंने बाबा का ये जो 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 तिर लिंगों की सात्मा जो तिर लिंग है बारह जो तिर लिंगों में उसे बचाने के लिए स्वैम उसके साथ मंदिर में खूद गए और मुझे लगता है कि उसके बाद से अब तक भी बाबा का जो जो तिर लिंग है वो उसी स्थान पर पूजित होता है तो देख सकते हैं हम जिस तरीके से विज्वल्स में हमें दिखाई दे रहा है मंदिर का शिखर और एक अध्भुट सी उर्जा का प्रवा होता है हमारे मन मानस में जब हम उसे देखते हैं और निश्य तोर पे ये एक बड़ा ही विशिष इस्ट एतिहासिक शंड है हम सभी के लिए जिसके आज हम साक्षी बन रहे हैं तो इस वक्ता शिखर से होते हुए भगवान सुर्य की किरने उस स्वार्ण में शिखर पर जब आप अपने शक्षों से देख रहे हैं दर्शन कर पा रहे हैं तो एक ही शब्द इसके लिए इस सब्सक्राइब अनंद के अंकूर है जिसका हम दर्शन करते हैं पूरी काशी में संथ शिवलिंग यहां के कंकड कंकड हम बार बार कह रहे हैं कि शंकर का ही स्वरूप है उनको आनंद का बीज कहा गया है जब शिवा और शिव शिव अपनी शक्ति के साथ इस भूखंड फर जिसका निर्माण उन्हें सिभसे पहले किया इस ब्रंभान को बनाने से पहले इसके बाद उन्हें सोचा की किसी को ऐसा बनाया जाये जिसके उपर हम सारा कारेभार चोड़ कर के केवल लोगों को मोक्ष प्रदान करने का कारे करें इतना प्रिय है मा भगवति शिवा और श तो अच्छन्द रूप से काशी में मरने वालों को मुक्ष देना कि वो अपने संपून कारियों को किसी के ऊपर छोड़ना चाहते सच्छन मोहने के लिए इसके बाद भगवान श्रुशिव अपने वां मंग पर अपनी कृपादिश्टी डालते हैं और वहां से पुर्शुत और भगवान श्रुशिन नारायण ने आप जो दृष्ट देख रहे थे ललिता घाट उसके ठीक सात में मणिकरणी का घाट जोकी बाद में मणिकरणी का घाट पड़ा जब भगवान ने नारायण को उत्पन्न किया तो भगवान श्रुश्टी अपने चक्र से वहां पर पुषकरनी या कि जिसको हम पोखरी कहते हैं और असंख्य पोखरियां इस पूरे काशी खंड में बिद्धिमान हैं पूरे काशी के ख्षेत्र में और पोखरी इतनी इतनी महत्य की है कि कोई भी यग्य बिना पोखरी के जल के संपोर्ण हो नहीं सकता आप यह समझें और स्व पुष्करनी के निर्माण के बाद उने स्वयम अपने अंग से जल को निर्गत किया और उस पोकरी को भर दिया पुष्करनी को भर दिया और उसी के तट पर भगवान शिव की पचास हजार वर्षों तक तपस्या की शुरुआत आप देखिए शुरुआत से ही जो हमें संकेत मानव जाती को मिलते हैं स्कष्क तोर पर यह मिलते हैं कि एक तो शिव और शिवा के रूप में आपको जगत के कल्यान के लिए अपने आपको खपा देना है और उसके बाद जब भगवान श्री नारायन यहां पर उत्पन्द हुए तो सबसे पहला काम उन्होंने जो किया ह उग्र तपस्या पचास हजार वर्षों तक इतनी भीष्ण भगवान श्री हरी नारायन ने तपस्या की कि भगवान शंकर का मस्ता खिल गया और जब उन्होंने अपने ललाट को थोड़ा सा हिलाया तो कहते हैं कि वहाँ पर उनके एक कान का सर्परूपी मड़ी गिर गया और इसलिए जो पहले चक्र पुषकरनी पचास हजार वर्षों के पहले जो क्षेत्र चक्र पुषकरनी था उसको बाद में मड़ी करनी का कहा जाने लगा क्योंकि भगवान के कान से उस उसके बाद भगवान शिव बार बार विश्णों से कहते हैं कि मैं आपके उपर अत्यंत प्रसंद नहूं आप वर्दान मागिए अब मैं उसी वर्दान का आपको एक थोड़ा सा जो दृष है वो दिखाने के कोशिश करता हूँ भगवान श्रीहर विश्ण ने फिर से जो वर्दान मागा वो देखे अपने लिए कुछ नहीं मागा संपूर्ण संसार के लिए संपूर्ण स्रिष्ण के लिए मागा जिसका संदेश ही भारत यानि ग्यान में रत इस धरा से पूरी विश्ण को जाता है वसधय कुटंबकम का जिसका जिक्र अश्विनी जी ने किया बहगवान विश्ण कहते हैं कि जो कुछ भी जंट शंगयक है सब कुछ काशी में मुक्तिलाभ करें उन्हाने कहां कि पूरे विश्ण में जितने भी जंटु हैं जो कुछ भी जस्त संग्यक है प्रभू भगवान शिव वो सब कुछ काशी में मुक्तिलाब करे फे सदाशिव जैसे आप से मंगल और कुछ भी नहीं है आप सबसे अधिक मंगल हैं वैसे ही पूरे विश्र में इस आनंदवन जैसा क्षित्र और कहीं हो ही नहीं ये स्वयम भगवान विश्व ने भगवान शिव से वर्दान के रूप में मागलिया स्वयम शिव ने वर्दान के रूप में तथास्तु कह ऐसा ही हो कह करके उन्हें वर्दान दिया स्पश्ट तोर पर जो शास्त्रों में श्रद्धा रखते हैं वो इस तथ्य पर इस वचन पर विश्वास करते हैं कि इस पूरे ब्रह्मांड में आनंदवन जैसा क्षित्र और कहीं है ही नहीं और ये तथ्य आपको काशी में आकर कहीं समझ में आएगा कि सशक, मशक, कीट, पतंग, तुरग, उरग, पंचकोशी काशी में जो कुछ भी मरते हैं उस सभी निर्वान को प्राप्त होते हैं यही काशी की मुक्तिदाइनी प्रकृती है काशी नाम से ही पापक्षय हो जाता है अगर आप हम सभी के साथ में केवल काशी, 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 काशी इसनाम का मात्र उच्चारन भी करते हैं तो आपके पाप ख्षय हो जाती है और फिर तो यहाँ पर ब्रम्हत द्रव के रूप में मागंगा विद्यमान है जो प्राणी मागंगा से जला भिशेक करता है भगवान श्री विश्वनात का उसके पुर्णे का लाब सोचिए उनके पुर्णे का लाब सोचिए कि कितने गुना बढ़ जाता है भगवान विश्वन ने फिर से वर्दान स्वरूप मागा कि जो काशी वासी सज्जनों के लिए ये काशी में रहना सत्य यूग के समान हो जाए अब आप समझें कि यहाँ पर इस वक्त हम भले ही कली जाते हैं यहाँ पर समय कभी भी दक्षडायन नहीं होता है मा उत्तरायन है यहाँ स्वयमकाल उत्तरायन हो जाते हैं क्योंकि कालों के भी महाकाल भगवान श्री भवरव कालों के भी महाकाल यहाँ के अधिपति हैं यहाँ के कोतवाल हैं जहाँ पर थोड़ी देर पहले सा जाशी में जो कोत्वाल सहाव हैं उनसे पूछे बिना कोई काम होता नहीं है और वहीं से इस यात्रा की शुरुवात होई जो इस वक्त मा गंगा में अवगाहन के बाद वस्त्र परिवरतिन के रूप में शायद इस वक्त थोड़ा सा प्रतिक्षा करना पड़ रहा है लेकिन इस समय बाबा के धाम का आप स्वर्ण शिखर देख रहे हैं सनातन संस्कृति के इस दिव्व स्तंब के लिए महाराजा रंजीज सिंग ने अपना पूरा खजाना खाली कर दिया था ये स्वर्ण सिखर और ये स्वर्णी माभा इस समय सूर्य साक्षात यहां पर मौजूद हैं संपोड कोड के निश्चित तोर से देश के दुनिया के लोग इसको तो देखी रहे हैं लेकिन काशी में निश्चित तोर से यह माना जा सकता है कि समूचा समूचा देवाधिपत के इस दर्बार में समस्त देव भी मौजूद हैं और ये स्वर्णी माभाज उन्हीं आ करके अनन्य साधक और साती साथ समस्थ योग योगिनिया समस्थ देव नर्मुनिक गंधर्व संत समाझ साधक मानों हर marque यहां पर मौझूद है मूर्तु रूप में भी अमूर्त रूप में भी साधात रूप में भी जैसल प्रघू है आप लिए पूरा भगवान शीव का दर्वार सजा हुआ लग रहा है भगवान शीव यहां अकेले नहीं है भगवान शीव यहां माता परवती के साथ वामांगे में उनको रखते हैं भगवान शीव के गणपत यहां पर हैं करके मागंग का वगां करके मागंगा का पूजन करके सनातन सनस्कृत की समस्त परंपराओं के संव harass के रूप में और भारत और भारतिज़ कि प्रकाष स्तंव को सजोई हुए मागंगा को कडिले मागंगा की समणिति स मगांज क revisit आक में सजोए हूत। गंगा जले कर इस समय गंगा पुत्र सनातन संस्कृति के संवाहत प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी अभी मुख हो रहे हैं बाबा विश्वनाथ के धाम की ओर बाबा विश्वनाथ को जलारपण करेंगे गंगा मिर्स्नान और गंगा जल का जलारपण इससे बड़ा पुन्य के धाम के बीच में प्रकारांतर में आने एक जो भवन बने थे सदियों से वो थे लेकिन वो अब सारे अवरोध स्वेक्षया और सबसे बड़ी बात मैं लोगों की यह बताना चाहूंगा आज है कि साड़े 300-400 से ज्यादा जो मकान हटाए गए बगएर किसे मुकदमे बाजी के बगएर किसी लिटिगेशन के बगएर किसी अदालती कारवाई के लोगों ने स्वेक्षया लोगों से वो क्रे किया गया न्यास द्वारा और लोगों ने मागंगा और भगवान शिव के मिलन के रूप में उन्होंने इस महायग में अपना भी योग किया इस महायग में और वह संकल्पना साकार होती दिख रही है अब धीरे धीरे पुर्धान मंत्री नरेंद्र मोधी हिर्दय में गंगा समाए हिर्दय में गंगा जल समेटे भारत भारति ये ताके तरफ से संपूर देश की तरफ से भगवान को गंगा जल जलाविशेक करने के लिए आ रहे हैं जय की participar मा गंगा का आपने जिक्र किया मां गंगा के बारे महम और जब चर्चा कर रहे थे सहां ब्रह्मोद्रव मागंगा के रूप में यथा गवरी तथा गंगा तस्त्माद गवर्य पूजने योविधर्वितं सम्यक्सोपि गंगा प्रपूजने गंगा मा की पूजा कैसे करें भगवान शिव ने कहा जैसी मा गवरी हैं वही मा गवरा गंगा हैं जिस तरह से आप मा गवरी की पूजा करते हैं वैसे ही मा गंगा की पूजा करनी है और भगवान शंकर के जला यथा हम तवम तथा विष्णों, यथा तवम तु तथा हुमा, तुमा यथा तथा गंगा चतु रूपम नभिदते, हे विष्णों जैसा मैं हूँ वैसे ही तुम, हे विष्णों जैसे तुम हो वैसे ही गवरी हैं, जैसी गवरी हैं वैसे ही गंगा हैं और चारों में कोई भेद नहीं है भगवान श्री हरी में भगवान श्री हर में मा गवरी में और मा गंगा में कोई भेद ही नहीं है ऐसा भगवान श्री स्वयम भगवान श्री विष्णु से कहते हैं और यह कहते हैं कि जो रुद्र और विष्णु में जो लक्ष्मी और पार्वती में जो पूढ़ धीस्तु सह और इसलिए कहते हैं कि मा गंगा रजत कलश में मा गंगा को समेटे अपने हाथ में लेके अपने भगवान अपने आराध्य भगवान श्री चंद्रशेखर के मस्तक पर उस गंगा को समर्पिक करने के लिए जो स्वयम भगवान श्री हरी नारायन के जब ब्रह्मा के लोक में पहुंजी तब उनके पैर के नाखों से वही ब्रह्मदव जो ग्रंगा के रूपे अवतिर्थ हुआ जिसे भगवान श्री हरी ब्रह्मा ने कमंडल में रखा और उसके बाद वो भागीरत प्रयास के बाद मा गंगा भगवान शिव के शिखाओं में हो हुआ तरब को देख सकते हैं इंडिश्य में भारतगे संस्कृति को देख सकते हैं शिव भक्ति चनाओं है बाबा के चना में जरा विशेट चनाओं तो वारी होने नाथे हो शंकर नाथे ओ करा भांग रगड के बोली तेरे साथ अभूत की टोली मेरे नाथे हो शंकर नाथे ओ मेरा भूला है बंदारी करे नंदी की सोवारी भोले नाथे हो शंकर नाथे ओ मेरा भूला है बंदारी करे नंदी की चावारी नोगा बाबा के बाबा के बाबा के बाबा के चनाओं ओ नमा शिवाय शब्भू ओ नमा शिवाय शब्भू ओ नमा शिवाय महा देवा तेरा डम रूडम डम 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 बज तो जाय रे हो महा दोथ जका देवाय शब्भू ओ ओड़ा झार रे फिवाय МУЗЫКА झार कोज़ प्रेंग डम तो जिन हम दो कर दो कर दो कर दो बस्टार कर दो कर दो कर दो झाल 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 गंगा के नारे चल जाना मुड़ के घर नहीं आना ये जीवन तेरा लगड़ी का फुकला जीवन तेरा लगड़ी का फुकला ये जीवन तेरा लगड़ी का फुकला ये जीवन तेरा लगड़ी का फुकला काग लगए जाड़ी जाना मुड़ के भेर नहीं आना हर हर महादे ये तस्वीरें आप काशी विश्णात धाम की जहां पर पुरदान मंत्री नरेंदर वोदी नजर आ रहे हैं क्योंकि उन्होंने मागंगा में जाकर पवित्र आस्था की डुपकी लगाई जल भरा और अब जला विशेक के लिए वावा विश्णात धाम में पहुंचे हैं और ये विश्णात धाम को वो खुद भी निहार रहे हैं महादेवा तेरडं मुरूडमडं दम्धं बज्यतो जायरे हो महादेवा तेरडं मुरूडमडं दम्धं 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 तो जायरे हो पर से तेरे वेहति गंगा वाम मेरा हो जाता जंगा वाम तेरा जब लेता आकता पर से तेरे वैसी जंगा, काम मेरा हो जाता जंगा, काम तेरा जब लेता, काम तेरा जब लेता, मारे अवाज में तो ये तस्वीर हैं बिहंगम द्रशक काशी विश्वनात धाम वारा नसी से जहां प्रधान मंत्री देश के प्रधान सेवक काशी के सांसत पहुंचे हैं अपनी आस्था के साथ में और निश्वत तोर से एक बड़ा दिन क्योंकि अपसे कुछ तेर पहले ललिता घाट पर पधान मंत्री नानेंद्र मोदी ने आस्था की डुपकी लगाई वहां से जल को उन्होंने लिया है माता गंगा से उन्होंने जल लिया अपने और उसके बाद में जलावी शेक के लिए बावा के धाम पहुंचे हैं और यह अपने आप में अतिहासिक लम हैं अपने आप में अतिहासिक तस्वीर हैं और यहां पर तमाम जो पूजा अर्चन और अब आयान आप बन्गों रिडानां रिडा अन्ग एक्राइन अन्ग उण स्मूणप्र नेत्वार नम्हान गम्हाद्ratॉ नायन नाया शंकरता यर्on maha मतुदेवा यर्माप्राट्यु नायना मॉस्था धुर०्फोतामा यर नायना हा दोचारा यर। नायन नायन अठुदा यर। 화 cxcla यर। हरे नायन आ मHा थी परेस्ट्करामाने नायन पुरुणयह खाल्यान फ्रीज्रामन हुझ्ञास्ण। इंधने घुट कोड़ेशं लेकर्णे लो पाड़ सुन्त sihी निवांा है इंडी वो है तो यंदा ग्रा मम भाग्रोप ब्रण भी काया तुरु य्पोटि ने रहाप्रभानिरी अंकुरूले देवा रवक्वाद य तुसर्व डाविनायकंु दूरूम्वानु रॉय्स्टु महेषवरांऩ। चरॉप॥॥॥॥॥ doughट जय भुत्यृ दाया स्री मान्गेश॥॥ भते जल आए रख्यम्यास क testify पुष्पण ह्यां ञाला गता हार वाल मिस्णु विष्णु विष्ण हो श्रीमत् vyह भगात्व महापुरुश त्या लिस्णु रज़न्या प्रवर्त अमारत्या अज्य स्री रम्मनों नी जुदिये परारधे विष्णु पदेश्री स्वेतवारा कलपे जंबूत वीपे भारत वर्षे बरत घंडे आरिया वरतैंक देशान तरगते अवियुक्त वाराण सीच्छेत्रे आनन्द बने महाश्वसाने गवरी मुखे त्रिकंटक मिराजिते अची वर्णयोर मत्थे भागी रथ्याहा पश्च्म दिग भागे विक्रम्षके बोद्धावतारे वर्षे स्विन्द आनन्द नाम निसंबत सरे श्री सूर्ये रक्षणायने ए मंतरितव महामांगल्य प्र सुखले पक्षे दशम्यां शुभबुन्यति धाउ चंद्रवाधरान्वितायां गोत्रहाँ आत्मनाः शृति स्मृति पुराणों वेदोक्त शात्रों भलत प्रात्यरधं श्री विश्वेश्वर साम्व सदाशिव प्रिपाप्रसादं द्वारां देशे स्मिन्द शु भिश्वर्प्रप्रकाण Suppose स्मृति रवष्वर्थ मुष्वाधर समस्ता संसाराश्य प्राहिनां चल्याणार्फ्र। काइक बाहीक मानसि रवस्वा सांसर्गिं पा يعतार जन्दूरित शयदवारां धर्मार्थ्या पुरुशार्च चなたुषत्य शिध्यरःख timing श्री विश्वेस्वरमसाम्व सदाशिव सुप्रसंद्रकम् विशेसतार श्रीकाशीविस्वनात। धाम लोकारपण अवसरेद्ध। अध्य यथाविदि भगवता स्रीविश्वेस्वरमस्या। साम्व सदाशिवस्या। म्हेख्वचायी, दुधनम् करिष्षे तक्ष्वक्ष्ष्व निर्विःःतां परिसमाघ्यर्वंपन्हागर्पनि, स्मरडंचा अिशिलम् मोदारं परम सुन्दरं एकर अंत्संपर अंत्यार करती वोचे लाकांजिकांतम् इरनेज्वार्म सक्लविक्णाहरम् नमामीं जानक वीनान जाया लिज्वाद्य वींजं प्रमासि माद्यां, समोहितं दे विसमस्त में तकंवर अधरी प्रसन्ना गुल्मुक्ति हेत्वुषां भीटां भीयां आत्यायर। कि अधेशन तरह तोर्ट हो यपर जे बताइशन विश्वाट्यम विश्वाद्यम तरहBeं जीदगळ पांचभप्रम इंदक्र मुट्रम नव से कर दो दो शीदय आमांप भूग्याम जाते देव चिवाद नूर्गोर आधक्री क्याएट इस नुट्वार्ट्र कुझ भजब नार्थे रत दिंगात नार्थे बिल्वबत्रं तबरवायामि उन्जा मिंवंगर शंता हर्ते विभकत वे सिवांगर त्रतां कुन आहे कुं से पुरुगंजगता तिरे नवजशात्वा कि इसाथ च्छा बदा मछे जधा नहां जर्वा जगाता यत्मत मूना प्राथमो दैप्यो विगाका अहिंज दर्वान्यं भयं दर्वाच्च जात्म धान्यों जनाचीह परासुवा असुजस्ताम्रों अरुनाउतव भुषु दुमंगरा देश्चैनर गुरुद्रा अभितो देश्चुटिताहा सहत्रसो वैधात्म हेड़ी एतान ही पाठ्यार ग्यास्वनिया अस्थानिया पुगरात्म अल़ करने करते हम दुद्रा सुन्दीया पछान भाप्य करता है, पहन क्यों हिれंक करेंग हेड़ी संदमौ दौ कर्ण मंधिन्न दो कर दो कर दो देघरी दो मुोह अलोगासay नहीं कर दिया कर दोके देऎ करें कक पाय कर दौनुगरा अजिरे कर जोगे करदाई नहीं कर दोके हमई पाल अजिए युदा कर दोम helt aufen है ए ए बाद वाद ए क्रिफंघा घर्ड़ गल्वा मा अधनयी निगर मा फिर्ड़ चारंटीम संदाबाः वा के लिए नहां तकोका जिए निए अधना नितो निए नग है मारू मतफार्खिर्वर्भूर जा ऑधन नापीता अ मारूमानों भानतब्खीर माधुमाम अस्तु शुझाँ माच्ixes व भावंस्टूना आपकुरा दाम्ब्वायत रकुन तू जान्थ अन्द़ुन तमाई इकं आपकुरा तश्या जोरा ततंफ ग्रेनार्मुतर्मुत्मा मुपयाम पुरेतोसे नायत्वायत्वाजृृ। चुर्देन्प रेनाम् जो निरेंगा यत्मा युष्टाता वंवा जियन्दानु का पंदिनो विशल्यो पान भास्कुता अने जन्या या इखवा अबुरस्या विकांका दे पे मकुल्सुना आते अग्मुल्स्व ὁ मिर्शना से लिखकने आइखको कराश्तानम पंचाम् मृतस्तानम हलोगतानम गंधो लगस्तानं जगमरपयामियों शुद्धावार्णाहा तर्वा शुद्धावारों मानिवार्ता आश्वीनाहा स्वेताहा जेताक्षों खुरूनत्त्ते गुद्धाया पाशूपाताये काड़ायामा आवालिक्ता दोज्धान भोधुबाहा पार्चन्याहा आलिव質ता आश्वीयों शुद्धा आश्वात। सबढक्राओ ज्हुद्धावेड़ चौयों स्वेतो तर्वार्ताहा पार्चन्याहा पार्चन्याहा सुकांधिमुष्थिवर्धांपस्धार्णाहा प्रियोर मुक्षियमा मृताता प्रयंभकंजया महे सुगंधिंपतिवेतनम्मा पुर्वारुगदिवा बंधना दितो मुक्षियमा मुताता चन्दत्वारां दुरातरां Mirdk Metall rahaktan contribute DIS्वरीं अरभूता नाम्ता मिओ को स्तियमा काई स्क्रणी निलगर्विवीड बिलोवता उगे नंगो पाल्षिंपतिवेतन यह सुग्तात् são मीता ना औ किनात्रّका दित्वेस्वेस्वरतां पत्राशिवायन महा वत्रम्यक्यो पमीतंच दमरपया मिप्रामुंच दान्वादस्वावु भायो रात्योर जाम्मा जाच्चते हस्काईटा वाह पराता अग्रबो पापा गवांगंधरवा अखानास्वा मिंद्रस्वा प्रेःबदेट्वा मोगदे सोमो राया प्रिदवां प्रच्चमा दर्वचयाता इखंडंडंडंडंडंडंड्यं दाध्यं दुमनो राम् इलेवानं सुराष्ट्रेश्टा चंदनंप्रतिक्रियारां कास्पूरी इड़ां तलाचबतले बक्षातले कौशुभं नाताग्रे परमोक्षिकं दरतले बेडुकरे गंदनंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंडंड श्यांप किपर आप अजय में में लाथि अंधि लाथर में अड़ वय था व्य cassette आव 이야기를 zero आमाकाश्चा में नीवाराश्चा में गोधुमाश्चा में अचूराश्चा में जत्ये नकमन्ता मिध्यत्धानु हूंक पट्चिनों विशल्यो बाड़ भांगुता आदेशान्यास्याया इखावा आभूरत्यानि गंध्रति माल्यादील शुकंधिल नीवारज्यानि निवह प्रोमयारिकानि पुषपाने पूराशंप्रतियतां प्रीकाशि प्रेषवेश्वेश्वेड्वार धाम सदाशिवायनकाना नानामिधकृष्पमाला कमरगभयानि इंमंदार मालां कुल जानकाल यापाल मालां कितसे कराया देध्यां बलाया चादिनंबलाया नाहा शिवाया प्चो नमाश्रीमाया शितां बतला शिवाया नमाना विल पुष्पमालाहा सवर्पया निया ही वहो गई ही पर्जेति वाहुं जाया ये तिंपारिवादा मालाहा अतर्णो विष्वाद वायू नाहि दिर्वाद कुमानु वाद्रूंसंपारिपादु जवाता आजयां पुरा संथापयााय ओम अगनिर्दे वाता बातो घे वाता पुर्यो देवाता, रंक्रमा देवाता, वाता वो देवाता, पुर्दा देवाता, तिर्या देवाता, मारुको देवाता, तेवे देवाता, तेया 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 पुर्य कोराम कुर्णावतारं पौतारं रतारं कुरेंद्रारं कुरावसंतं उचय दया निंदे भवंभांने तैतन् नमामी करविर्भवतं भोकं करपुरं तुप्रजेत्तं आरार्शिक्यम्हं पुर्णे सच्चले वर्णुभवा जंद्रवत्मंगलनी राजनंदमर्भयामी जले नशीतली करणं उस्पई देवाभिनंतरंं अत्ता भ्याम्हात्वबंदरंं आरार्थिक्यर्णं अत्त प्रक्षालंं मंत्र उस्पांजली करचरनक्रितंबा क्रायजं कर्मजंबा स्रवणनयन जंपा मानसंबा पुराःं विड़मवितंबा तर्वमेतल्चमत्वा जय जय सर्मात्य स्रीनावते वसंभू तानंदमानंदवाले अर्भनंदम् आनंदकंदम् हरपापविंदम् वारानसीनातवनातनातं स्रेवेश्वनातंदम् तंगातरंगरमणी यजगलाकलापं गौरे निरंदरविभो श्रतवामभारं नारायडप्रियमरंग दम्हाताहारं भाराणसे पुरवते भार्यवेश्वनातंदम् दवतत्क्वन्न जानामी पेद्रिशोषिनेश्परा याद्रिशोषिनहादेवा तात्रिशायजनमोनातंदम् टीम भार घर्लीजनमन。 डात्रिकालम् बार्यवद नहां निदेटी में प्रतार्चनिन प्रतार्चनेन, देश कालाधिय, अनुसारता, यथा क्यानेन, भिहितेन, भूजना गुषेन, कर्वना, तेन, इंताश्युष्वे, साम्भ, सदा, सिवाधि, देवता, सांगा, सपरिवारा, सायुधा, ससक्तिका, सवाहना, सगना, प्रिएन्ताम नवमा, प्रिकासिमिष्वेस्वरायरह् पड़ंद्व, नमत, भ१र्वर्वाय, निनना खर खेतवे, सास्ता नुयं, प्रनामत्ये प्रड़े नमया, कृताई, पाकुहं, पाकुगर्मा, हं पापार्मा, पाकसंभवा, ऱ्राहिकाम् पार्वतेनाथ्थ, आवाहनम नजानामी नजानाम इतमार्चनम। फूजाम्चैवण नजानामी रम्यतां परमेश्वरा। अन्यतासरणं नाथे प्वेवसरणं वमां। अस्मात्तारुण्यभावेना। रक्षमाम् शिवतंकरा। हरा नवप आरवत्ती पतये हारा हारा महारे। शर्काओ की जाए, राजावान सहाब की जाए, विश्वनात की जाए। तो इस विश्वनात की जाए। भगे बद करते हैं। यहां किस नहीं अब कुछमा धित्हा आइये जानु इता बिदा कुछ्छ नहीं जाजर डेसानातगंवे लिखर कशीड़ डेसान पुस्राईंगे कर दो तो श्रीकाशी विश्वनात धाम में श्री श्रीश शंकर के भोले नात के चरणों में जलाविशेक संपन हुआ प्रधार्वंत्री नरेंद्र मूदी का बेहद अलौकिक ये क्षण है इस लिहास से भी कि इस जीन शीन भगवान भोलेनात कि इस मंदिर का इस जोतरलिंग का जीनोद्धार हुआ है और उसको आज लोकारपित किया जाएगा आम लोगों के लिए तमाम सनातनी भक्त पूरे विश्र में इसको लेकर प्रफुलित हैं आनन्दित हैं उल्लसित हैं फ्रिकाशी विश्वनात धाम में पुर्धान मंत्री नरेंद्र मोदी जलाबिशेक संपन्ध हुआ है और वो अपनी इस यात्रा पर आगे बढ़े हैं और यहां पर एक बृक्ष का रोपण करते हुएं किसी भी इलॉकिक सी हे ति बाद विश्व का रोपण पौदे का रोपण इसका एक विशेष महातम्हैं महिमा है और प्रदार मंत्री नरेंद्र मोदी इस प्रांगन में से हुआ का रोपन करते हुए यह पौधा रोपन अपने आप में कि इसका विशेश महात्व है और श्री काशी विश्वनात धाम के श्री चरणों में पूजा अर्चना करने के बाद जला भिशेख करने के बाद यह पौधा रोपन संपन हुआ है आप देख सकते हैं यह विहंगम द्रिश किस तरह से यह मंदिर का अलौकिक रूप किस तरह से निखर कराया है इसका दिव्व और भव रूप इस मंदिर का जिसने पहले कभी इस मंदिर के दर्शन किये होंगे तबाम आस्थावान सनातनी लोग इस भगवान श्री भोलिनात क द्वादेश जोत्रिलिंगों में से एक अपने करकमलों से किया और संपूर्ण विश्व को शांती का संदेश, पर्यावरन संदक्षन का संदेश, विर्क्षा रोपन के जरिये, जीवन दायनी, प्राण वायु को उत्सर्जित करने वाली वनस्पति जिसे देवी के रूप मे भी पूजित किया जाता है, यहां के धर्माचारे अपनी भेट स्वरूप उचो पहार प्रधान मंतरी को प्रधान करते हुए और वो खशन जिसके लिए देश भर से आए, तीन हजार से ज्यादा संद और संपूर्ण भारत के साथ साथ विश्व प्रतीक्षा कर रहा है लो विधिवत पूजा आर्चना के बाद श्रीकाशे विश्वनाद धाम के लोकारपण के लिए नौनिर्माड पुनर विस्तार के लोकारपण कारिक्रम के लिए इस समय प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी अभिमुख हो चुके हैं, देखिए कितना विहंगम द्रिश्य है, इस रातिसाथ बेहद विश्ष्ट ये खण है समूचे देश के लिए क्योंकि इसी खण का इंतजार, इसी सांस्कृतिक पुनर जागरण की आवशक्ता राष्ट्र को थी, और सांस्कृतिक पुनर जागरण के स्वरूप में इस समय ये द्रिश्य हैं, और आप देख रहे हैं क ये जो श्रम साधक है, आदियोगी के जो श्रम साधक है, जिन्होंने इस महायग्य में अपने श्रम का दान किया है, जिनके अहरनिश प्रयासों से अनेग बार चुनोतिया आने के बाद भी, देखिए, पुश्पांजली अर्पित कर रहे हैं इन कर्मयोगियों के उपर, इ इन श्रम साधकों के उपर, अद्भुत उख्षण समूचे राष्ट की ओर से पुश्पांजली अर्पित कर रहे हैं, इनके कारियों का अभिनंदन कर रहे हैं, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, ये सभी लोग श्रम साधक हैं, इन्होंने अपनी आहुती इस महायग्य मे और इस समय पुश्पांजली से इनका अभिशेक कर रहे हैं, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी श्रम का सम्मान कर रहे हैं, जो जीविशा है, जो निर्मार है, जो स्रिजन है, वो इनके आथक प्रयासों से हुआ है, निर्देशन प्रधान मंत्री कर रहा, संपूर श्रम जीवियों का श्रम साधकों का सबसे बड़ा योगदान रहा और उनका आभिनंदन कर रहे हैं विलक्षण श्रम का सम्मान प्रतिभा का सम्मान मेधा का सम्मान संस्कृति का सम्मान सनातन संस्कृति के ये मूल बिंदु है ये मूल हमारी परंपरा है और इस महायग्य मे अपने जीवन के, अपने महत्यों के, अपने पुरुशार्थ के, जिन समधियों का इन्हों ने इस यग्य में समिधा जो डाली है। अपने जननायक, अपने प्रधानमंत्री से मिल के, और उन्हों के, अपने जननायक, अपने प्रधानमंत्री से मिल के, के द्वारा स्वयम, एक तरह से प्रोटसाहित हो करके, और पुस्व वर्षा तो भग देवतावी करते हैं। कुर्सी हटाकर, आसन हटाकर उनके बीच बैठे, और ले आए अपने अपने साथ बैठाने के, अजे ये परमपरा भी है कि बाबा के धाम में किसी और का आसन नहीं होता है। और किसी और का आसन वहाल विराजबाल हो ही नहीं सकता है। श्रम्जीवियों के सम्माण, श्रम्पा सम्माण, प्रतिवां के सम्माण 製्यें। कि यही पुनानमंत्री की अधा सब कुं कर देती है जो अपना नहीं उसको great अपना बना लेती है को दूर दृष्टी है यह सहाजिता से हैजय को छू लेने की प्रविर्ति है यह सरलता सहाजिता सब में सुलब नहीं होती और जो अंतर दृष्टी है कि जिन्हों अपना श्रम लगाकर समय लगाकर इस महायग में अपना पूरा जीवन कोविड की दो दो चुनोतियों के बीज भी अहर दिश्ट काम चलता रहा उनको प्रात्मिक्ता देना और बाबा के धाम में बाबा के जला भिशेक के बाद पुश्पा भिशेक करना हमारे श्रम जीविय आपका और अब मैं हम सब की भावनाओं को स्वर देने के लिए आमंत्रित कर रही हूँ धर्मार्थ कारे मंत्री डॉक्तर नील गंट तिवारी जी को की वो आएं और अतितियों का स्वागत करें हारा हारा महादेव आज इस एतिहासिक पल के संकल्प करता रचना करता इस सोच को भिक्सित करने के लिए संकल्प लेकर के सिरी विश्वनात धाम के परिकल्पना करने वाले विश्व के सबसे लोकप्री नेता भारत के सस्वी प्रधान वंत्री कासी के आदली सांसर शिर्मा नेरिन भाई मोदी जी कारिकरम में उपस्थित आदली राजपाल जी आदली राश्तियत ध्यक जी आदली मुख मंत्री जी उपमुख मंत्री दोए प्रदेश ध्यक तुतन देव सिंग जी पुझ्य संतगर संग्ठन के अन्य पदाधिकारी गर हमारे आदली महिंतनात पांडे जी आदली धर्वेंद प्रधान जी देश के विभिन कोनू से आये हुए बिशिक्त जन आज ये तिहासिक पल है ये गौरों का पल हजारों साल से हजार साल से प्रतिश्चित था पूरी देश की जनता प्रतिएक भग्ध तो प्रतिश्चा कर रही रहते मा गंगा भी प्रतिश्चा कर रही थी अपने अराध्य प्रभुस्चिव से सीदे साचात्कार करने के लिए इस अवसर पर पूरे देश बासी पूरे कासी बासी सबी लोग एक ही सर से एक ही बात निकालते हैं कि युगपुरुस आदली मोदी जी का धन्यवाद है धन्यवाद है धन्यवाद है इस अवसर पर उपस्तित पुझ संतगर का मैं सीस्नवा करके पढाम करता हूँ अभिनंद अविनंदन करता हूं पढाम करता हूं स्वागत करता हूं अपने आधरी प्रधान मंत्री जी का बारम बार अविनंदन करता हूं पढाम करता हूं स्वागत करता हूं बहुत धन्यवाद और अब हम सब की ओर से माननी मुख्यमंत्री महोदय माननी प्रधान मंत्री महोदय का स्वागत करेंगे और आप सब तालियों के माध्यम से उससे जुडेंगे मैं माननी मुख्यमंत्री महोदय से अनुरोद करूँगी किशौल भेंट करके अंग वस्तर के मात्यम से माननी प्रधान मंत्री महोदय का स्वागत करें और आप सब तालियों के मात्यम से अपनी भावनाओं को उन तक पहुचाएंगे साथ ही इस्मृती चिन्य भी प्रधान करके उनका अभिनंदन करें और आप सब तालियों के मात्यम से उनका अभिनंदर करेंगे माननी प्रधानमंत्री महोदय की स्वपन को पूरी प्रतिबधता के साथ साकार करने में महतुपोन भूनिका निभाने वाले हमारे कर्मयोगी माननी मुख्यमंत्री महोदय से हम अनुरोद करेंगे कि आज के सुअफसर पर अपने विचार प्रगत करें नमा मेसान निर्वान रूपम विभम व्यापकम ब्रह्म जेदश रूपम निजम निर्गुणम निर्विकल्पम निरेहम चिदाकास माकास वासम भजेहम नमः पारवती पतिये हारा हारा कासी विश्वानाध्धाम के आज के इस भव्य लोकारपण का रिक्रम में मुख्य अथिति के रूप में पस्तित दुनिया के सबसे लोगप्रिय जन्नेता भारत के सुश्वी प्रधान मंत्री आदनिया सी नरिंद्र मोदी जी देश के कोने कोने से आज के समारों में अपना सानेध्य और आश्रिवात प्रदान करने के लिए हाँ पर पस्तित पोज्य संतजन प्रदेश की माननिय राज्यपाल सिमति आनंदी वेन पटेल जी भारती जन्ता पार्टी के राष्टी अध्यक्स माननिय सी जगत प्रकास नडड़ा जी प्रदेश सरकार में मेरे दोनों वरिष्ट सहयोगी उपमुख्य मंत्री सिकेशो प्रसाद मोर्या जी, डॉक्टर दनेश सर्मा जी भारती जन्ता पार्टी के अमारे सभी पदाधिकारीकन बिद्वजन और उपस्तित सभी भाहियो बहनो आज बाबा विश्वनाद के पार किरपा हम सब पर बरिस रही है मागंगा प्रफुलित है और कासी के कोटवाल बाबा भैरो नाद ही आलादित है पुझे संतों का अश्रिवाद प्रधान मंत्री जी की ओहेतुक और कमपा उनकी पेना उनका मार्ग दर्सन इस भब्य कासी विश्वनाद्धाम की रूप में न केवल कासी वाश्यों के लिए बलकि हजारों वर्सों की प्रतिक्सा जब मागंगा इस धर्द्धाम पर आई थी तो कहते हैं या तो हिमाले में भगमान सिव की जटाओं में उलज गई थी या कासी में मड़कनिका में उलज गई थी और इस उलजन को दूर किया है भारत माता की इस महान सपूत में जिन्हें आज भारत के प्रधान मंत्री के रूप में भारत वाश्यों के गौरों प्राप्त हुआ है और कासी वाश्यों का स्वभाग्य है कि उत्तर प्रदेश से प्रतिनिधी की रूप में कासी को ये सौभा के प्राप्त हुआ कि वह स्री नरेंदर मोदी जी को अपना संसद की रूप में देश की संसद में भेजती है और इसलिए पूरी कासी पूरा भारतवासी देश और दुनिया में हर वह भारतवासी जो भारत और भारतिय संस्कृति भारतिय परंपरा भारतिय सब्विता कौन गामी है आज परफुलित है आलादित है प्रधान मंतरी मोधी जी के परति बार बार उनका स्वागत करने के लिए उनका विनंदन करने के लिए पोज्य संत आलादित है उन्हें अपना अस्रिवाद देने के लिए क्योंकि हजारों वर्सों की ये तपस्या आज सार्थक होती वी दिखाई दी हम सब जानते हैं कासी बाबा विश्वनात का पावन धाम है लेकिन एक हजारों वर्सों से जिन विप्रीत प्रस्तितियों का सामना कासी ने किया उन विप्रीत प्रस्तितियों का साक नकेवल कासी वासी बलकि हर भारत वासी रहा है। ग्वालियर के महरानी ने भी उस कालखंड में अपना योगदान दिया। लेकिन भव्य सुरूप इस रूप में परिकल्पलित होगा या साकार होतावा दिखाई देगा। आज पूजे संत जन अपनी आँखों से इन सब चीजों को देख रहे हैं। दूरदर्सी और यसोशी नेत्रत्व के सानिध्य में कारे करने, उनके सानिध्य में आगे बढ़ने और भारती संस्कृती और भारती परंप्रा को आगे बढ़ने का एक स्वभाग्य प्राप्त हो रहा है। आप अनुमान कर सकते हैं। कासी में बाबा विश्वनात का इधाम, अयोध्या में सिराम मंदिर के निर्मान की कारवाई, उसी स्रिंखला को एक नया सुरू प्रदान करता है। योग की परंप्रा हो या कुमव को दुनिया के अमूर्थ संस्कृतिक धर्वर के रूप में मानिता देने का औरिक्रम है। भारत की सनातन मुल्यों, सबवेता और संस्कृत रेकों बैस्विक मंच पर परनरस्थापित करने के प्रधानमंत्री मोधी जी के इसी अभ्यान का हिस्सा है, आज में सौसर पर प्रधानमंत्री जी का आप सब की उर से, प्रदेश सरक्कार की उर से, घरदे से स्वागत और अ बिनंदन करता हो और यह हम सब का सोभग्य है बाबा विश्वानाद धाम आज एक नए रूप में एक नए कलेवर की रूप में राष्टपिता महात्मा गांधी की उस पीड़ा को दूर करने का वे एक माध्यम बना है जो आज से सौ वर्स पहले राष्टपिता महात्मा लेकिन गांधी जी के उस सपने को साकार करने का कार या के कासी बाबा विश्वनाद का धाम इस भव्य रूप में हो वा पहली बार हम सब को देखने को प्राप्त हो रहा है और स्वाभाईक रूप से या कासी का विश्वनाद धाम हम सब के लिए हमेशा इस बात को लेकर के कि वाराना सी पुरपती पुरपतिम भजविश्वनाथम के इस भाव के साथ हम सब बाबा बिश्वनाथ के इस पावन धाम की परती निरंतर उस भक्ति भावना के साथ भजते रहें से स्वाज के साथ मैं आज के सौसर पर आधने प्रधान मंत्री जी का, माने राच्चेपाल महोदे का, पूज संतों का, राश्तिय ध्यक्जी का, सभी यहाँ पर समागत अतिजियों का, फिर्दे से स्वागत और अब्रेंदन करता हूँ, हर हर बहुत बहुत धन्यवाद माननी, श्रीकाशी विश्वनात धाम कैसा है, किसी पर एक छोटी सी फिल्म बनाई गई है, आईए देखते हैं पर न न यनद अपात, मुझ में व्यक्ष सकल संसार, मुझ में व्यक्ष सकल संसार जठ गंग गलम अपाउं, जठ गंग गलम अपाउं, गोर अगोरिमा काउं सगल भुवन त्रिलोक प्रकादा प्रित्य सिरंतन नगरी राचा विश्वनाद हूँ मजा नवादी मुझको प्रियमोरी नगरी कादी चिर प्रकाच का नूतन विस्तार आलो किस भया संसार इस वैभव का देख प्रसा करे विरोही हाँ तुछ असुद धर्म विरोदी अग्यानी सत्य विरोदी सनातन पर प्राहार हुआ कुछ पल को अन्दकार हुआ त्रिलोकों से उठी हुकार तोहरे भक्तों की यही पुकार जागा जागा है मतान वासी सुम्रे तोहे तोरी नगरी कासी सुम्रे तोहे तोरी नगरी कासी सुम्रे तोहे तोरी नगरी कासी फिर मैं कहिदय में जागा नवत्रि जन फिर करने लागा सत्य का फिर परचम लहराया स्वर्ण यूग को फिर वाप सलाया काल के परे आदी गुरु शिव की चेतना से प्रकाशत शाश्वत सनातन नगरी काशी काशी का सबसे प्रम केंद्र है शिरीकाशी विश्वनात मंदिर द्वादर्श जोतर लिंगों में से एक काशी विश्वेश्वर के दरशन करने हर वर्ष करोणो श्रद्धालू विश्व के कोने कोने से काशी आते हैं बारवी शताब्दी में जब सनातन संस्कृती का सूर्य अपने चर्मोत कर्ष पर था तब सर्व प्रथम कुछ आतताईयों की कुद्रिष्टी काशी पर पड़ी और काल के वजर को स्वैम महाकाल को भी जिनना पड़ा। परंतु इस रक्त रंजित काल में भी अदम्य आस्थावानों ने काशी विश्वनात मंदिर की जियोती को अखंड बनाये रखा। जिसमें सबसे प्रमुक भुमिका निभाई इंदौर की महारानी अहिल्या बाई हुलकन ने जिनोंने 1777 में शिरीकाशी विश्वनात मंदिर का भव्य निर्मान कराया। महाराजा रंजी सिंग ने 1835 में मंदिर के शिखर को स्वन मंदित करवाया। अपने नए मंदिर में प्रतिष्टित बाबा विश्वनात पुना पूरे विश्व से अपने भगतों को आकर्शित करने लगे। समय के साथ शधालुमों के जन सहलाब के समक्ष काशी की गलियां संकरी पढ़ने लगे। प्राचीन मंदिर अतिक्रमण में चिपते चले गए और बाबा विश्वनात का दर्शन भगतों के लिए दुर्गम होता चला गया। 1916 में जब महत्मा गांधी काशी विश्वनात का दर्शन करने आये तो इस शेत्र को देखकर उनका मन बहुत व्यथित हुआ। काशी हिंदू विश्व विद्याले में अपने वक्तफिय में अपनी इस पीड़ा को व्यक्त करने से वो अपने आपको रोक नहीं पाए। प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने काशी का जन प्रतिनिधी बनने के बाद अपने परिश्वरम की परकाश्था और द्रड़ इच्छा शक्ती से काशी के सर्वांगीन सर्व स्परशी और सर्व समावेशी विकास की अभुत पूर्व यात्रा प्राणम की। प्राचीन काल में मागंगा से जल भर कर सीधे बाबा विश्वनात को अर्पित करने की परंपरा थी जो कालांतर में अनियोजित निर्मान के कारण अवरुद्ध हो गए। प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी ने लोक आस्था से जुड़ी इस विशिष्ट प्रथा को पुनर जीवित करने का निर्मने लेते हुए मागंगा को बाबा काशी विश्वनात से पुना मिलाने का संकल्प लिया। जब मैं राजरीती में नहीं था, तब जब यहां आता था, कई बार आया, लेकिन लग रहा था कि हां कुछ करना चाहिए, होना चाहिए। पता नहीं, शायद धोले बाबा ने ताई किया होगा, बेटोई, बाते बहुत करते हो, आओ इधर करके दिखाओ। चंसरो महदे बादे, शांकरो महदे बादे, बीवक सब जाएक एक शांकरो महदे बादे अरें अनहींडाश होग के औध जनाना हूगा ऑक यह तरुनिंस होगा में शायदाधक。 पिल्विरिम्स उपर आ सके और ऐसे बनाना है कि उनका मन प्रफुलिक हो जाए परंतु सामने थी चिनोतियों की विशाल परवत श्रिंख लाए पांश लाग स्क्वैर फिट में विस्तारेत काशी विश्वना धाम परियोजना को बनाने के लिए आवश्यक था एक हजाज से ज्यादा भवन मालिकों को स्थानां तरण के लिए सम्मान पूर्वक सैमत कराना अतिक्रमित मंदिनों को मुक्त कराना सघन आबादी की बीच जरजर हो चुके प्राचीन मंदिनों को बचाते हुए संक्षिप्त समय में नव निर्मान कराना ऐसी चिनोती पूर्वक परियोजना को अवरोधों और मुकद्मू से मुक्त रखने के लिए माननीय प्रधान मंतरी ने समवाद और समन्मे का अदभुत मंतर दिया उनकी इस दूर दृष्टी से बाबा का धाम तीजी से अपनी पूर्वता की ओर बढ़ने लगा कौन ऐसा भरती होगा जोद अपने जीवन में एक बार कासी और मा गंगा के दर्शन और स्नान करने का अउसर न अपने मन में समेटे हुए हो उस प्रकार की सुविधा देना उस प्रकार का सुरूप भी देना है और मज़े लगता है कि प्रधान मंतरी मोदी जी के आने के बाद इस संभव हो पाया है इस जटल परियोजना की प्लानिंग, डिजाइनिंग और आर्किटेक्चर में पग पग पर माननीय प्रधान मंतरी ने अपना स्पष्ट द्रिष्टिकोन रखा उनके मार्ग दरशन में पूरा परिसर दिव्यांगों के लिए सुगम्य बनाया गया करोना काल में भी विकार्य की प्रगती का उनलाइन अवलोकन करते रहे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी का निश्य अटल था और बाबा विश्वनात पर विश्वास अडिग दोरि बसत सदा संग भास्मल सता आंग आंग पीसा गांग रक्ये गांग भाहन विशा भाते शंकर महदेवदे शंकर महदेवदे शंकर महदेवदे शंकर महदेवदे शंकर महदेवदे शंकर महदेवदे लोक काशी आते हैं उसका मूल कारण काशी विश्वनात महादेव के पती अपार सक्था है उस आस्था को बल मिलेगा हमारे मंदिरों की रक्षा कैसे हो व्यवस्था कैसे हो उसका एक मोडल तयार होगा पुरातत्वियत जीजों को बचाय रखते हुई है उसके आतमा को वैसे ही बरकरार रखते हुए आधुनिकता कैसे लाई जा सकती है व्यवस्था आधुनिक कैसे बनाई जा सकती है इसका एक भावती अच्छा मिलन इस परिश्वर के निर्मार कारिय में दिखाए देगा समस्त विश्व के शिव भक्तों का स्वप्न आज पूर्ण रूप ले चुका है भगवान शिव का गंगा से मिलन पुना संभव हो गया है इस भगीरत प्रयाज की सबसे प्रमुक विशिष्टा ये है कि गत्र चार वर्षों की इस पूरी अवधी में कभी भी दर्शनार्थियों के दर्शन बाधित नहीं हुए और इस प्रक्रिया में जो प्राचीन मंदिर एवं विग्रह पाए गए उन्हें इस संकुल का भाग बनाकर परिसर की भवता और संदर्ता को और भी सम्रिद कर दिया गया काशी विश्वनाद धाम काशी की अविनाशी परंपरा में नवचेतना का संचार करता है भारत के इतिहास की इस प्राचीन पुस्तक में समस्त त्रासदियों के बाद अब जाकर एक स्वन्निम अधिहाय जुड़ा है और आज जब भारत के यशस्वी प्रधान मंतरी शिरी नरेंदर मुदी इसके नए स्वरूप का अनावरन कर रहे हैं तो आईए हम सम मिलकर इस एतिहासिक उत्सप की साक्षी बने और महान सनातन संस्कृती की दिव्य प्रभा से पूरे विश्व को आलोकित करें मनु बुद्य हंकार चित्ता निनाह नच श्रोत्र जिभे नच अध्राण नित्रे नच अभ्यो मभूमिर नते जो नवायों चिदानन नरूपह शिवोहं शिवोहं चिदानन नरूपह शिवोहं शिवोहं काशी की वहभव का विस्तार है श्री काशी विश्वनात धाम इसके नए सुरूप को आज माननी प्रधान मंत्री जी राष्ट को समर्पित करेंगे मैं बहुत ही आदर के साथ माननी प्रधान मंत्री जी से अनुरूद करूँगी कि वो शिला पट का अनावरण करके भव्य देव्य श्री काशी विश्वनात धाम को राष्ट को समर्पित करें शिला पट का अनावरण और श्री काशी विश्वनात धाम राष्ट को समर्पित साथ ही मैं माननी प्रधान मंत्री जी से अनुरूद करूँगी कि आज के इस एतिहासिक समारों में अपने हिर्दय के उद्गार व्यक्त करें हर हर महादेश नमह पार्वती पते माता अन्न पुर्णा की गंगा मैया की इस एतिहासिक आयोजन में उपस्तित उत्तर प्रदेश के राजपाल सिमती आनंदी बेन पतेल उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कर्म योगी स्रीयोगी आधित्यनाद जी धार्पी जनता पार्टी के राष्ट्र अद्यक्ष हम सब के मारदर्शक सिमान जेपी नड़्डा जी उपमुख मंत्री भाई केशव प्रसाद मौर्य जी दिनेश शर्मा जी केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी महेंतर अराज पांडे जी उत्रपदेश भारतिय जनता पार्टी के अद्यक्ष स्वतमत्र देवसी जी यहां के मंत्री श्रिबान निलकन तिवारी जी देश के अरकोने से आये हुए पुझ्य संतगन और मेरे प्यारे काशी वाशी और देश विजेश से इस अवसर के साक्षी बन रहे सभी स्रद्धालों सातिगण काशी के सभी बंदूओं के साथ बाबा विश्वनात के चर्णों में हम शीष नवावत है माता अन्पुना के चर्णन का बार बार बंदन करत है अभी मैं बाबा के साथ साथ नगर कोतवाल काल वहिरव जी के दर्शन करके ही आ रहा हूँ देश वास्यों के लिए उनका आसिरवार लेकर आ रहा हूँ काशी मैं कुछ भी खास हो कुछ भी नया हो तो सबसे पहले उनसे पूछना आवशक है मैं काशी के कोतवाल के चरणों मैं भी प्रणाम करता हूँ गंगा सरंग रमनीय जटा कलापं गौरी निरंतर विबुशित वामभागं नारायन प्रिय मनंग मदापहारं वारानती पुर्पतिम भजविश्वनाथम हम बाबा विश्वनाथ दर्बार से देश दुनिया के उनस्रद्धालू जनन के प्रणाम करता है जो अपने अपने स्थान से इस महा यग्य के साक्ची बनत होन हम आप सब कासिवासी लोगन के प्रणाम करता है जिनके सयोग से इस शुबगड़ी आयल हा रदाए गदगद हा मन अहलादित हा आप सब लोगन के बहुत बहुत बढ़ायो साथियों हमारे पुराणों में कहा गया है कि जैसे ही कोई काशी में प्रवेश करता है सारे बंधनों से मुक्त हो जाता है भगवान विश्वियस परकाशिरवात एक अलोकिक उर्जा यहां आते ही हमारे अंतर आत्मा को जागरत कर देती है और आज आज कोई स्टीर चैतन्य काशी की चैतना में एक अलगी स्पंदन है आज आदी काशी की अलोकिक्ता में एक अलगी आभा है आज शास्वत बनारस के संकल्कों में एक अलगी सामर्थ दिख रहा है हमने सास्त्रों में सुना है जब भी कोई पुन्य अवसर होता है तो सारे तिर्थ सारी देविय शक्तियां बनारस में बाबा के पास उपस्तिद हो जाती है कुछ वैसा ही अनुफाव आज मुझे बाबा के दरबार में आकर हो रहा है ऐसा लग रहा है कि हमारा पूरा चेतन ब्रमान इससे जुड़ा हुआ है वैसे तो अपनी माया का विस्तार बाबा ही जाने लेकिन जहां तक हमारी मानिविये द्रस्ति जाती है विश्वनाद धाम के इस पवित्र आयोजन के इसे समय पर पूरा इस समय पूरा विश्व जुड़ा हुआ है साथियों आज भगवान शीव का प्रिय दिन सुमवार है आज विक्रम समवत दोहजार अठतर मार्ग सिष्ष्षुकल पक्ष दसमी तिथी एक नया इतिहास रत रही है और हमारा सोभाग्य है कि हम इस तिथी के साक्षी बन रहे हैं आज विश्वनाध्धाम अकल्पनियल अनंत उर्जा से भरा हुआ है उसका व्यभाव विस्तार ले रहा है इसकी विशेस्ता आसमान छू रही है यहां आसपास जो अनेक प्राचिन मंदिर लुप्त हो गए थे उन्हें भी पुनस्थापित दिया जा चुका है बाबा अपने भक्तों की सद्यों की सेवा से पसंद हुए हैं इसलिए उन्हों ने आज के दिन का हमें आशिर्वात दिया है विश्वनात धाम का एक पुरा नया परिशर एक भग्वे भवन भर नहीं है यह प्रतीक है हमारे भारत की सनातन संस्कृति का यह प्रतीक है हमारी आध्यात्मिक आत्मा का यह प्रतीक है भारत की प्राचिन्ता का परंपराओं का भारत की उर्जा का गतिशिल्ता का आप यहां जब आएंगे तो केवल आस्था के ही दर्शन होंगे ऐसा नहीं है आपको यहां अपने अतीज के गवरव का एहसाथ भी होगा कैसे प्राचिन्ता और नमिन्ता एक साथ सजीव हो रही है कैसे पुरातन की प्रेनाएं भविश्य को दिशा दे रही है इसके साक्षा दर्शम विश्वनात धाम परिसर में हम कर रहे हैं साथियों जो मा गंगा उत्तर वहिनी होकर बाबा के पाउं पखारने काशी आती है वो मा गंगा भी आज बहुत प्रसन्न होगी अब जब हम भगवान विश्वनात के चरणों में प्रणाम करेंगे ज्यान लगाएंगे तो मा गंगा को स्पर्ष करती हुई हवा हमें स्नेह देगी हमें आशिरवाद की और जब मा गंगा उन्मुक्त होगी प्रठन्न होगी तो बाबा के ध्यान में हम गंग तरंगों की कलकल गंग तरंग़ों की कलकल का देविय अनभाव भी कर सकेंगे बाबा विश्वनाप सब के है, मा गंगा सब की है, उनका अशिर्वार सब के लिए है लेकिन समय और परिस्थितियों के चलते, बाबा और मा गंगा की सेवा की ये सुलत्ता मुश्किल हो चली यहां हर कोई आना चाहता था, लेकिन रास्तों और जगर की कमी हो गई बुजुर्गों के लिए, दिव्यांगों के लिए, यहां आने में बहुत कठिना ही होती लेकिन अब विश्वनाद धाम परियोजना के पूरा होने से, यहां हर किसी के लिए पहुंचना सुगम हो गया है हमारे दिव्यांग भाई बहन, बुजुर्ग माता पिता, सीधे बोर्ड से जेटी तक आएंगे जेटी से घार तक आने के लिए भी एसकेलेटर लगाए गए हैं, वहां से जीधे मंदिर तक आ सकेंगे संकरे रास्तों की बज़ से, दर्शन के लिए जो घटों का गंटों तक का इंतजार करना पड़ा था जो परेशानी होती थी, भो भी अब कम होती पहले यहां जो मंदिर छेत्र केवल, केवल तीन हजार वर्गफिट में था वो अब करीब करीब पांच लाख वर्गफिट का हो गया अब मंदिर और मंदिर परिशर में पच्चास साथ सत्तर हजार सद्दालू आ सकते हैं यानि पहले मा गंगा का दर्शंस्यार और वहां से सीधे विश्वनाद धाम यही तो है हर हर महादेश साथियों जब मैं बनारस आया था तो एक विश्वास लेकर आया था विश्वास अपने से ज़्यादा बनारस के लोगों पर था आप पर था आज हिसाब किताब का समय नहीं है लेकिन मुझे याद है सब कुछ लोग कुछ ऐसे लोग भी थे जो बनारस के लोगों पर संदेह करते थे कैसे होगा होगा ही नहीं यहाँ तो ऐसे ही चलता है कि मोदी जी जैसे बहुत आके गए मुझे आस्तेरे होता था कि बनारस के लिए ऐसी यही धारनाएं बना ली गई ऐसे तर्क दिये जाने लगे थे यह जड़ता बनारस की नहीं थी हो भी नहीं सकती थी थोड़ी बहुत राजनीती थी थोड़ा बहुत कुछ लोगों का निजी स्वार इसलिए बनारस पर आरोप लगाई जा रहे थे लेकिन काशी तो काशी है काशी तो अभिनाशी है काशी में एक ही सरकार है जिनके हाथ में दमरू है उनकी सरकार है जहां गंगा अपनी धारा बदल कर बहती हो उस काशी को भला कौन रोप सकता है काशी खंड में भगवान संकर ने खुद कहा है बिना मम प्रसादम भई कह काशी प्रती प्रद्युत्तते अर्थात बिना मेरी प्रसंदता के काशी में कौन आ सकता है कौन इसका सेवन कर सकता है काशी में महादेव की इच्छा के बिना न कोई आता है और न यहां उनकी इच्छा के बिना कुछ होता है यहां जो कुछ होता है महादेव की इच्छा से होता है यह जो कुछ भी हुआ है महादेव ने ही किया है इविश्वना ज्धाम तब बाबा आपन आशिर्वाते बने ले हुआन उनकर इच्छा के बिना का कोई पत्ता हिल सकेला कोई कितना बड़ा है तो अपने घरे कहोईए उन बुले यह तबे कोई आ सकेला कुछ कर सकेला साथियों बाबा के साथ अगर किसी और का योगदान है तो वो बाबा के घणों का है बाबा के घण यानी हमारे सारे काशिवासी सारे काशिवासी जो खुद महदेव के ही रूप है जब भी बाबा को अपनी शक्ती अनुभव करानी होती है वो काशी वासियों का माध्यम ही बना देते हैं फिर काशी करती है और दुनिया देखती है इदम शिवाए इदम नमवा इदम शिवाए इदम नमवा भाई और बहनों मैं आज अपने हर उस्रमिक भाई बहनों का भी आभार व्यक्त करना चाहता हूँ जिसका पसीना इस भव्य परिस्थर के निर्माण में बहा है कोरोना के इस विप्रित्काल में भी उन्होंने यहां पर काम रुकने नहीं दिया मुझे अभी अपने इस रमिक साथ्यों से मिलने का आउसर मिला उनके आशिर्वार लेने का सोभाग मिला हमारे कारिगर हमारे सिविल एंजिनिंग से जुड़े लोग प्रशासन के लोग वो परिवार जिनके यहां घर हुआ करते थे मैं सभी का अभिनंदन करता हूँ और इन सब के साथ मैं यूपी सरकार हमारे कर्मयोगी मुख्यमंत्री योगी आदितिनाजी का भी और उनकी पूरी टीम का भी अभिनंदन करता हूँ जिन्नोंने काशी विश्वन धाम परियोजना को पूरा करने के लिए दिन रात एक कर दिया साथियों हमारी इस वारणसी ने यूगों को जिया है इतिहास को बनते बिगडते देखा है कितने ही काल खंड आये गए कितनी ही सल्तनते उठी और मिट्टी में मिल गई फिर भी बनारस बना हुआ है बनारस अपना रस विखेर रहा है बाबा का ए धाम साथ्वत ही नहीं रहा है इसके सौंदरी ने भी हमेशा सौंसार को आस्टेर चकीत और आकर्शित किया है हमारे पुराणों में प्राकृतिक आभासे घिरी कासी से कासी के ऐसे ही दिव्य स्वरूप का वर्णन किया गया है अगर हम गरंतों को देखेंगे, सास्त्रों को देखेंगे इतिहास कारों ने भी व्रुक्षों, सरोवरों, तालाबों से गिरी कासी के अद्बूत फ़रूप का बखान किया है लेकिन समय कभी एक जैसा नहीं रहता आतताईयों ने इस नगरी पर आकर्बन किये इसे द्वस्त करने के प्रयास किये आउरंग्जेब के अत्याचार उसके आतन का इतिहास साख्षी है जिसने सब्विता को तलवार के बल पर बदलने की कोशिश की जिसने संस्कृती को कटरता से कुचलने की कोशिश की लेकिन इस देश की मिट्टी बाप की दुनिया से कुछ अलग है यहां अगर आउरंग्जेब आता है तो सिवाजी भी उठ खड़े होते हैं अगर अगर कोई सालार मसुद इदर बढ़ता है तो राजा सुहल देव जैसे बीर योद्धा उसे हमारी एक्ता की ताकत का एसांस करा देते हैं और अंगरे जों के दौर में भी वरन हैस्टिंग का क्या हाल काशी के लोगों ने किया था यह तो काशी के लोग समय समय पर बोलते रहते हैं और काशी की जुबान पर निकलता है गोडे पर होदा और गोडे पर होदा और हाथी पर जिन जान लेकर भागल बारिन हस्टिंग साथियों आज समय का चक्र देखिए आतं के वो परियाएं इतिहास के काले पन्नों तक सिमटकर रह गए हैं और मेरी काशी मेरी काशी आगे बढ़ रही है अपने गवरव को फिर से नई भव्यता दे रही है साथियों काशी के बारे में मैं जितना बोलता हूं उतना डूबता जाता हूं उतना ही भावक हो जाता हूं काशी सब्दों का विशह नहीं है काशी संबेदनाओं की स्रिष्टी है काशी वो है जहां जागरूती ही जीवन है काशी वो है जहां मृत्यु भी मंगल है काशी वो है जहां सत्य ही समस्कार है काशी वो है जहां प्रेम ही परंपरा है हाई यो भनो हमारे सास्त्रों ने भी काशी की महिमा गाते और गाते हुए आखिर में आखिर में क्या कहा नेती नेती ही कहा है यानि जो कहा उतना ही नहीं है उससे भी आगे कितना कुछ है हमारे सास्त्रों ने कहा है शीवम ज्यायन इती ब्रुयो शीवत शब्दार्त चीन्तिक अरुखात शीव शब्द का चिन्तन करने वाले लोग शीव को ही ज्ञान कहते है इसलिए ये कांशी शीव में है ये कांशी ज्ञान में है और इसलिए ज्यान, शोद, अनुसंधान ये काशी और भारत के लिए स्वाभाविक निष्ठा रहे हैं, बगवान शीव ने स्वयम कहा है, सर्वक्षेत्रेशु भूपृष्टे, सर्वक्षेत्रेशु भूपृष्टे, काशी खेत्रम्च मेवपूः, अर्थात धर्ती के सभी खेत्रों में काशी, शाक्षात मेरा ही शदीड है, इसलिए यहां का पत्थर, यहां का हर पत्थर शंकर है, इसलिए हम अपनी काशी को सजीव मानते हैं, और इसी भाव से हमें अपने देश के कणकण में मात्रु भाव का बोध होता है, हमारे सास्त्रों का वाक्य है, दर्शते सवर्ग सरवे हैं, काश्यम विश्वेश्वरत अथा, यानि काशी में सरवत्र, हर जीव में भगवान विश्वेश्वर के ही दर्शन होते हैं, इसलिए काशी जीवत्व को सीधे सीवत्व से जोडती है, हमारे रुश्यों ने भी कहा है, विश्वेश्वम शरणम याया समें बुद्धी प्रदाश्यत्य, अर्खात, भगवान विश्वेश्वर की शरण में आने पर सम बुद्धी व्याप्त हो जाती है, बनारस गोणगर हैं, जहां से जगद गुरु संगराचारिय को सीधोम राजा की पवित्रता से प्रेणा मिली, उन्होंने देश को एक्ता के सुत्र में बांधने का संकल पलिया, यह वो जगए हैं, जहां बहां बगवान संकर की प्रेणा से गोश्वामी तुलसिदाज जी ने राम शरीज मानज जैसे अलवकिक रचना आती, यहीं की धर्ती सारनाथ में बगवान बुद्ध का बोध संसार के लिए प्रकट हुआ, समाज सुधार के लिए कबिरदाज जैसे मनी सी यहां प्रकट हुए, समाज को जोड़ने की जरुरत थी, तो संत रहिदाज जी की भक्ती की शक्ति का केंदर भी यह काशी बने, संकरों की धर्ती है, राजा हरिच्णत की सत्य निस्टा से लेकर, वलभाचारिया और रामानंजी के ज्यान तक, चैतन्य महा प्रभू और समर्त रामगुरू गुरू रामदास के सवेकर, स्वामी विवेक अनौन और मदन मौन मालविया तक, कितने ही रुष्यों और आचारियों का समन्द कासी की पवित्र धर्ती से रहा है। इस मरण को कहां तक लेते जाएं, कितना कहते जाएं, भंडार भरापड़ा है। जीतर कासी अनंत है, वैसे ही कासी का योगदान भी अनंत है। कासी के विकास में इन अनंत पुन्य आत्माओं की उर्जा शामील है। इस विकास में भारत की अनंत परंपराओं की ब्राशत सामील है इसलिए हर मत मतांतर के लोग हर भाषा वर्गे के लोग यहां आते हैं कि यहां से अपना जुडाव महसूस करते हैं कि साथियों काशी हमारे भारत की सांस्क्रदिक आध्यात्मिक राजदानी तो है यह भारत की आत्मा का एक जीवन्त अवतार भी है आप देखिए पूरव और उत्तर को जोडती हुई यूपी में बसी यह काशी यहां विश्वनाद मंदिर को थोड़ा गया तो मंदिर का पुनर्दिमा माता हल्याबाई होलकर ने करवाया जिनकी जन्मभूमी महराज का थी जिनकी कर्मभूमी इंदोर महेश्वर और अने छित्रों में थी उन माता हल्याबाई होलकर को आज मैं इस अवसर पर नमन करता हूँ दो सो धाई सो साल पहले उन्होंने काशी के लिए इतना कुछ किया सबके बाद काशी के लिए इतना काम अब हुआ है साथ्यों बाबा विश्वनार मंदिर की आभा बढ़ाने के लिए पंजाब से महराजा रंजित्सी ने 23 मन सोना चड़ाया था इसके सीखर पर सोना मढवाया था पंजाब से पुझ्य गुरु नानक देव जी भी काशी आये थे यहां सबसंग किया था दूसरे सीख गुरुओं का भी काशी से विशेस रिस्ता रहा था पंजाब के लोगों ने काशी के पुनर्ण मिर्वान के लिए दिल खोल कर दान दिया था पूरम में बंगाल के रानी भवानी ने बनारस के विकास के लिए अपना सब कुछ अर्पन किया बैसूर और दूसरे दक्षिण भारतिय राजाओं का भी बनारत के लिए बहुत बड़ा योगदान रहा है एक ऐसा चारह है जहां आपको उत्तर दक्षिण नेपाली लगबग हर तरह की सैली के मंदीर दिख जाएंगे विश्वनात मंदीर इसी आध्यात्मिक चेत्रा का केंद्र रहा है और अभी विश्वनात धाम परिशर अपने भग्व रूप में इस चेत्रा को और उर्जा देगा साथियों दक्षिण भारत के लोगों की काशी के प्रति आस्था दक्षिण भारत का काशी पर और काशी का दक्षिण भारत पर प्रभाव हम सब भली भाती जानते हैं एक ग्रंथ में लिखा है तेनो पया थेन कदाच चनार वारान जिम पाप निवारन आवादी बाणी बलीना सभिष्यन विलोक के लिला वासरे बिलित्ता कन्यर भासर में कहा गया है यानि जब सद्गुरु मादभाचारे जी अपने सिश्यों के साथ चल रहे थे तो उन्होंने कहा था कि काशी के विश्वनात पाप का निवारन करते हैं उन्होंने अपने सिश्यों को काशी के वैभव और उसकी महमा के बारे में भी समझाए साथियों सद्यों पहले कि ये भावना निरंतर चली आ रही है मा कभी शुबरमनिम भारती काशी प्रवास ने जिनके जीवन की दिशा बदब दी उन्होंने एक जगर लिखा है तमील में लिखा है काशी नगर फुलवर पेशुम उरईदान काशी इल के पदर कोर खरुवी सेवों यानि काशी नगरी के संत कभी का भाषान काशी पुरमने सुनने का साधन बनाएंगे काशी से निकला हर संदेश ही इतना व्यापक है कि देश की दिशा बदल देता है वैसे मैं एक बात और कहूंगा मेरा पुराना अनुभव है हमारे घाट पर रहने वाले नाव चलाने वाले कई बनारिशी साथी तो और आपने भी कभी अनुभव किया होगा तमील, कंड़ा, तेलूगू, मलियालम इतनी फरहाटेदार तरीगे से बोलते है कि लगता है कि कहीं केरवा, तमीला, अड़ुया, कंड़ा तो नहीं आ गई है अब इतना बढ़िया बोलते है साथियों, भारत की हजारों सालों की उर्जा, ऐसे ही तो सुरक्षित रही है, सुरक्षित रही है जब अलग-अलग स्थानों के खेत्रों के सुत्र से जूड़ते हैं, तो भारत, एक भारत, फ्रेश्ट भारत के रूप में जागरत होता है इसलिए हमें सवराष्टे सोमनाथम से लेकर अयोध्या मतुरा माया कासी कांचिय वंतिका का हर दिन स्वरन करना सिखाया जाता है हमारी यहां तो द्वादस जोतिलंगों के स्वरर का ही फल बताया गया है तस्य तस्य फल प्राप्ति ही भविश्यतिन संसया यानि सोमनाथ से लेकर विश्वनाथ तक द्वादर्स जोतिलंगों का स्वरन करने से हर संकल्प सिद्ध हो जाता है इसमें कोई संसे ही नहीं है, ये संसे इसलिए नहीं है, क्योंकि इस मरन के बहाने पुरे भारत का भाव एक जूट हो जाता है, और जिब भारत का भाव आ जाएं, तो संसे कहां रह जाता है, असंभव क्या बचता है, साथियों, ये भी सिर्फ संयोग नहीं है, कि जब भी काशी ने करवट ली है, कुछ नया किया है, देश का भाग्य भी बढ़ रहा है, बीटे साथ वर्षों से, काशी में चल रहा विकास का महा यग्य, आज एक नई उर्जा को फ्राप्त कर रहा है, काशी विश्वनाद धाम का अलोकारपन, भारत को एक निरनायक दिशा देगा, एक उजवल भविश्य की तरफ ले जाएगा, ये परिसर साक्षी है, हमारे सामर्थकां, हमारे कर्टव्यकां, अगर सोच लिया जाए, ठान लिया जाए, तो असंभव कुछ भी नहीं है, हर बारत्वासी की भुजाओं में वो बल है, हर बारत्वासी की भुजाओं में वो बल है, जो कल्पनिये को साकार कर देता है, हम तब जानते हैं, हम तपस्या जानते हैं, देश के लिए दिन रात खपना जानते हैं, चुनोती कितनी ही बड़ी क्यों न हो हम भारतिये मिलकर उसे परास्त कर सकते हैं विनाज करने वालों की शक्ती कभी भारत की शक्ती और भारत की भक्ती से बड़ी नहीं हो सकती याद रखिए जैसी द्रस्ति से हम खुद को देखेंगे बैसी ही द्रस्ती से विश्व भी हमें देखेगा मुझे खुशी है कि सद्यों की गुलामी ने हम पर जो प्रभाव डाला था जिस हिंद भावना से भारत को भर दिया गया था अब आज का भारत उससे बहार निकल रहा है आज का भारत सिर्फ सोमनात मंदीर का संदरी करण ही नहीं करता बलकि समंदर में हजारों किलोमिटर ऑप्टिकल फाइबर भी बिशा रहा है आज का भारत सिर्फ बाबा केदारनात मंदीर का जिर्णोर दारी नहीं कर रहा बलकि अपने दमखंपर अंतरिक्ष में भारतियों को भेजने की तैयारी में जुटा है आज का भारत सिर्फ अयोध्या में प्रबूरसिराम का मंदिली नहीं बना रहा बलकि देश के हर जीले में मेडिकल कॉलेज भी बना रहा आज का भारत शिर्प बाबा विश्वनात धाम को बव्य रूपी नहीं दे रहा बलकि गरीब के लिए करोड़ों पक्के घर भी बना रहा है साथ क्यों नए भारत में अपनी संस्कृति का गर्व भी है और अपने सामर्थ पर उतना ही भरोसावाई है नए भारत में विराराश्त भी है और विकास भी है आप देखिए अच्छाया से जर्गपूर आना जाना आसान बनाने के लिए राम जनम की मार का निर्मान हो रहा है आज भगवान राम से जुड़े स्थानों को रामायन सर्किट से जोड़ा जा रहा है और साथ ही रामायन ट्रेन चलाई जा रही है बुद्ध सर्किट पर ही काम हो रहा है तो साथ ही कुशी नगर में इंट्रनेसलर एरपोर्ट भी बनाय करतारपुर सांप कोरिडोर का निर्मान किया गया है तो वहीं हेमकुन साहिब जी के दर्शन आसान बनाने के लिए रौप्वे बनाने की भी तैयारी है उत्राखंड में चार धाम सडक महापर योजना पर भी तेजी से काम जा रही है बगवान मिठल के करोडो भक्तों के आशिवाद से स्री संत ज्यानेश्वर महराज पालकी मार्ग और संत तुकाराम महराज पालकी मार्ग का भी काम अभी कुछ हफ्ते पहले शुरू हो चुका है साथियों केरला में गुरु वायूर मंदीर हो या तमिल माडु में कांची पुरम वेलंकानी तिलंगना का जोगुलांबा देवी मंदीर हो या फिर बंगाल का बेलूर मठ गुजरात में ज्वारकाजी हो या फिर अनुना चल्पर देश का परश्वराम कुण देश के अलग-अलग राज्यों में हमार यास्ता और संस्कृति से जुड़े ऐसे अनेकों प्रवित्र स्थानों पर पूरे भक्ती भाव से काम किया गया है काम चल रहा है भावियों और भेनों आज का भारत अपनी खोई हुई विरासत को फिर से संजो रहा है यहां काशी में तो माता अन्नपुर्णा खुद विराज्टी है मुझे खुशी है कि काशी से चुराई गई मा अन्नपुर्णा की प्रतीमा एक शताबदी के इंतजार के बाद सो साल के बाद अब फिर से काशी में सापित की जा चुकी है माता अन्नपुर्णा की कृपा से कुरोना के कठीन सबाय में देश ने अपने अन्नभंडार खोल दिये कोई गरीब भूखा न सोये इसका ध्यान रखा मुप्त राशन का इंतजाम किया साथियों जब भी हम भगवान के दर्शन करते हैं मंदीर आते हैं कई बार इस्वर से कुछ मांगते हैं कुछ संकल्प लेकर भी जाते हैं मेरे लिए तो जनता जनारदन इस्वर का रूप है मेरे लिए हर भानत्वासी इस्वर का ही आउश है जैसे जैसे सब लोग भगवान के पाँच जाकर के मांगते हैं जब मैं आपको भगवान मांता हूँ जनता जनारदन को इस्वर का रूप मांता हूँ तो मैं आज आप से कुछ मांगना चाहता हूँ मैं आप से अपने लिए नहीं हमारे देश के लिए तीन संकल्प चाहता हूँ भूल मत जाना तीन संकल्प चाहता हूँ और बाबा की पवित्र धर्ती से मांग रहा हूँ पहला स्वच्छता दूसरा स्रजन और तीसरा आत्म निर्भर भारत के लिए निरंतर प्रयाद स्वच्छता जीवन शैली होती है स्वच्छता अनुशाशन होती है यह अपने साथ कर्तव्यों की एक बहुत बड़ी संखला लेकर आती है भारत चाहे जितना ही विकास करेगा स्वच्छ नहीं रहेगा तो हमारे लिए आगे बढ़ पाना मुश्किल होगा इस दिशा में हमने बहुत कुछ किया है लिए हमें अपने प्रयाशों को और बढ़ाने होंगे कर्तव्यों की भावना से भरा आपका एक चोटा सा प्रयाश देश की बहुत मदद करेगा में भी शहर में घाटों पर स्वच्छता को हमें एक नए स्वच्छता को लेकर जाना है गंगा जी की स्वच्छता के लिए उत्राखंड से लेकर बंगाल तक कितने ही प्रयाश चल रहे है नमामी गंग्य अभियान की सफलता बड़ी रहे इसके लिए हमें सजग होकर काम करते रहना होगा साथियों गुलामी के लंबे कालखंड है हम भारतियों का आत्मविश्वास ऐसा तोड़ा कि हम अपने ही स्रजन पर विश्वास खो बैठे आज हजानों वर्ष पुरानी इस कासी से मैं हर देश वासी का आवान करता हूँ पूरे आत्मविश्वास से स्रजन के लिए इनोवेट करिए इनोवेटिव तरीके से करिए जब भारत का युवा कोरोना के इस मुष्खिल काल में सैक्डो स्टार्ट अप बना सकता है इतनी चुनवतियों के बीच चालिस से जादा यूनिकॉन मरा सकता है वो भी यह दिखाता है कुछ भी कर सकता है अब सोचिए एक यूनिकॉन याने स्टार्ट अप करीब करीब साथ साथ हजार करोड रुप्रिय से भी जादा का है और पिछले एक डेड़ साल में बना है कि इतने कम समय में है यह अगूत्पुर्वा है हर भारतवासी जहां भी है जिस भी खेत्र में है देश के लिए कुछ नया करने का प्रयास करेगा तभी नए मार्ग मिलेंगे नए मार्ग बनेंगे और हर नई मंजील पाकर रहेंगे भाई और भेनों तीसरा एक संकल्प जो आज हमें लेना है वो है आत्म निर्भर भारत के लिए अपने प्रयास बढ़ाने का ये आजादी का अमरित काल है हम आजादी के 75 साल में है जब भारत 100 साल की आजादी का समारो बनाएगा तब का भारत कैसा होगा इसके लिए हमें अभी से काम करना होगा और इसके लिए जरूरी है हमारा आत्म निर्भर होना जब हम देश पर बनी चीजों पर गरव करेंगे, जब हम लोकल के लिए वोकल होंगे, जब हम ऐसी चीजों को खरीजेंगे, ज hissे बनाने में किसी भारतिय का पसीना भहा हो, तो इस भिहान को मदद करेंगे, अमरिक काल में भारत 130 करोर देश्वासियों के प्रयासों से सबके प्रयासों से आगे बढ़ रहा है महदेव की कुपा से हर भारतवासी के प्रयास से हम आत्म निर्भर भारत का सपना सच होता देखेंगे इसी विश्वास के साथ मैं बाबा विश्वनाद के माता अन्पुर्णा के काशी कोत्माल के और सभी देविद जेवताओं के चर्णों में एक बार फीर प्रणाम करता हूँ इतनी बड़ी तादाद में देश के अलग-अलग कौने से पुझ्य संत महत्मा पधारे हैं यह हमारे लिए मुझ्य से एक सामान्य नागरिक के लिए के सवभाग्य की पल है मैं सभी संतों का सभी पुझ्य महत्माओं का सर जुका करके रदय से अभिनदन करता हूँ प्रणाम करता हूँ मैं आज सभी काशी वाचियों को देश वाचियों को फिर से बशाई देता हूँ बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ हर हर महादे हर हर महादे हर हर महादे बहुत बहुत धन्यवाद मानिमीत धान्वंत्री जी आपके प्रेरना दाई ओजस्वी उद्वोधन के लिए दिव्य संबोधन दिव्य धाम का लोकारपण दिव्य धाम के लोकारपण के साथ ही साथ दिव्यतम महोस्व प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने आत्मनिरभर भारत स्रिजन का संकल्प और स्वच्छता का संकल्प ये उन्होंने देशवासियों से मागा है और साथी साथ बाबा के धाम में आत्मनिरभर भारत की संकल्पना को साकार करने का ब्रत भी देशवासियों से लेने के लिए उन्होंने ये संकल्प यहां से मांग की है यहां बाबा के धाम में उन्होंने आकर कुछ मागा है वो तीन चीजे हैं स्वच्छता, स्रिजन और आत्म निर्भर भारत का सतत प्रयास इस समय देश भर के आये हुए संत महात्माओं, मनीशियों, विद्ध्वानों, प्रबुद्ध जनों से समवाद कर रहे हैं, सिष्टा चार भेट कर रहे हैं प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जिन्होंने इस दिव्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व्व् विरासत को सजोकर विकास भी कर रहा है, अगर युद्या में दिव्य भव्य राम मंदिर का निर्माड हो रहा है, तो समूचे देश भर में, मेडिकल कॉलेजों के साथ स्वास्थ मंदिरों का भी निर्माड हो रहा है, काशी विश्वनात धाम में अगर दिव्य भव्य काशी भारत के उतकर्ष का ये प्रमाड है ये प्राकट्टे है और ये नवीन रूप जो काशिविश्वनाद धाम के परियोजना का आज लोकार पढ़ हुआ है ये भी भारत की भावभूम पर नवीन अब देख रहे थे सीधा प्रसारन काशी धाम से काशी धाम का सीधा काज जिस तरह से लोकार पढ़ हुआ और जिस तरह से एक दिव अनुभूती सभी ने अनुभव की वहाँ पर ये निश्यत तोर पर एक अलग विशिष्ट अनुभूती का विशे रहा है आपने देखा कि क इस तरह से प्रधार मंत्री नरेंद्र मोधी ने काशी विश्वनाथ धाम का लोकार पढ़ किया और अपने ओजस्वी